सर बिल्कुल प्रैक्टिस इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में हम लोगों ने जिस तरह से टैकल किए है सरकार सर, हम लोग कोशिश यही कर रहे हैं कि हमारा group as a family member के हिसाब से चले। हम लोगों का मोटिवेशन शुरू से रहा है, पहले हम पेटेंट नहीं, पहले हम हमारी क्लिनिक देखें, हमारे खुद के पेटेंट बनाए हम पेशेंट्स के अकॉर्डिंग, एंड देन वहाँ पर प्रैक्टिस करके फिर हम सपोर्ट करें किसी भी पेटेंट अथॉरिटी में। और दिक्कत वहाँ पर आती है कि जब किसी भी का पेटेंट हम यूज करते हैं तो there are no hundred percent result of any companies, हम बिलीव नहीं कर पाते हैं। सबसे पहले हम बिलीव ये नहीं कर पाते कि इस पेटेंट में मिला क्या है। अगर वो पेटेंट हम लोगों को समझ में नहीं आता रिजल्ट, और अगर खुदा न खास्ता हम लोग वही मेडिसिन बना के दूसरी मेडिसिन में अलग अलग पोटेंसी में देते हैं तो वहाँ पर इंटरफेयर करता है। इसलिए हम पेटेंट को पहले मना करते हैं कि पहले आप अपना बनाओ, देन वहाँ पर आप सेकेंडरी वहाँ पर शुरू करो, आप किसी भी लेवल पर, प्रोटोकॉल के लेवल पर। और जब वहाँ पर आप ऐसा करते हो तो रिजल्ट आप देख ही रहे हो, सारे लोग बोलते हैं कि रिजल्ट बहुत स्ट्रांग आते हैं। उसके पीछे का मकसद होता है हम लोग जो काम कर रहे हैं उसके पीछे कहीं ना कहीं, जी गुड इवनिंग बबीता मैम, कहीं ना कहीं कई हाई हाउस वाइफ्स मेरे से जुड़ी हुई हैं जो कहती है कि सर आपने मुझे ये बताया, मैंने यूज किया और मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला। प्रैक्टिशनर नहीं है वो, इलेक्ट्रोहोम्योपैथ डिग्री किया हुआ है लेकिन प्रैक्टिस नहीं करती, लेकिन अब उनमें ये इंटरेस्ट जाग गया है मैं कम से कम मेरे घर पे तो करूँ। दोस्तों आपको बिलीव नहीं होगा, सिक्सटी सिक्सटी मेडिसिन की पूरी किट उन्होंने बुला ली है, ठीक है। कोई ने आपके दीपक सिन्हा जी के यहाँ से बुलाई है जी राकेश सर, कि, किसी ने पर्टिकुलर झारखंड से बुलाई है हक सर के यहाँ से, किसी ने पर्टिकुलरली ए के सिंह सर से बुलाई है, मतलब अलग-अलग कंपनियों से बुला लिए लोगों ने और उन्होंने अपने अपनी टेबल प्रैक्टिस शुरू की है, रिजल्ट उनको मिलने लग गए। इसीलिए अब धीरे धीरे कॉन्सेंट्रेट, अब हाउस वाइफ का जब ऐसा कॉन्सेंट्रेट आ रहा है तो अब आप सोच लीजिए कि एक मेल आदमी जिसने डिग्री करी है वो एलोपैथ प्रैक्टिशनर कर रहा है और जब उसकी प्रैक्टिस देखता है तो उसको शर्मिंदा होना होता है कि यार देखो वो कर रही है मेरे साथ की, उसको अच्छे रिजल्ट मिलते हैं, तब वो इधर घुसता है कि नहीं साहब मैं भी प्रैक्टिस करूँगा और मैं भी इलेक्ट्रोहोम्योपैथ करूँगा। अब आपको बिलीव नहीं होगा, मेरा ऐप जो बनाने का मेन रीजन ये थे कि कई होम्योपैथ डॉक्टर चाह रहे हैं कि ये सीखे, आप बिलीव नहीं करोगे, मुझे कम से कम ढाई सौ होम्योपैथ डॉक्टर के फोन आए हैं, आप हमारा एक अलग ग्रुप बना दीजिए ऐप में और उस ग्रुप में केवल बीएचएमएस डॉक्टर होंगे और आपसे सारी इलेक्ट्रोहोम्योपैथ की मेडिसिन निस्वार्थ सीखेंगे। अब आप सोच लीजिए कि हम तो ईएच वाले होकर प्रॉपरली ईएच नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, और होम्योपैथ वाले कह रहे हैं कि नहीं साहब आप हमें इलेक्ट्रोहोम्योपैथ सिखा दीजिए। अब आप सोच लीजिए अगर हमने उनको प्रमोट कर दिया, अभी हमारे ग्रुप में डॉक्टर कमल सर है, डॉक्टर ऋषिपाल सर है, ये काफी समय से होम्योपैथ प्रैक्टिस कर रहे हैं और रिजल्ट अभी उनसे पूछो कि इलेक्ट्रोहोम्योपैथ का बेटर है या होम्योपैथ का, तो वो एक ही शब्द बोलते हैं, सर।
सील कर लिया हमने, ये चीज़ करेंगे हम, ठीक है, ये रिज़ल्ट नज़र आता है। ये फीडबैक आपकी और मेरी मेहनत के हैं, किसी और के नहीं है, आपकी और मेरी मेहनत, हमारी फैमिली की मेहनत है, ठीक है। यही कारण है अभी आप लोगों के पास यहाँ एजुकेशन का टाइम था, ठीक है, इसलिए मैंने ज़्यादा शेयरिंग नहीं करा। अब जैसे आप में से ये एजुकेशन लाइन हमारा कंप्लीट हो जाएगा, दो से तीन दिन का कोर्स बचा है आज सहित, ज़्यादा से ज़्यादा तीन दिन में अपना कोर्स कंप्लीट हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स तक। दो दिन में आपको जितना भी कंक्लूजनरी पार्ट मैं दे सकता हूँ आपको दूँगा। उसके बाद हर महीने एक प्रोटोकॉल आपको डालूँगा, एक या दो प्रोटोकॉल, जिसको प्रूफ आपको ग्रुप को करना है, और वो हमारा सबका प्रोटोकॉल होगा। नए नए मेरे जो भी मेरे मुझे सम, आज इस महीने में मैंने तीन प्रोटोकॉल सेट किए और तीनों के रिज़ल्ट इतने बढ़िया है, मैं नहीं बोल सकता, स्मेल पे बनाए और ऐसा कॉम्बिनेशन बनाया जो किसी के गले नहीं उतर रहा, ठीक है। आप यस सर से पूछ लिए, यस सर ने तो सिंथेसिस को पकड़ लिया है, synthesis second dilution plus medicine smell, ठीक है, और रिज़ल्ट वो खुद बताएँगे आपको कितना जेन्युइन रिज़ल्ट वो ले रहे हैं। तो ये ये हम लोगों का एक एटमोस्फियर बन गया कि हम कुछ करना चाहते हैं, कुछ नया करना चाहते हैं, कुछ पागलपंती करना चाहते हैं, और जब हम पागलपंती करेंगे ना तभी ईएच की जो छुपे हुए नुस्खे हैं ना वो बाहर आएँगे, ठीक है। ईएच को अभी किसी ने समझा ही नहीं है, आप और हम भी अभी मानेंगे तो पंद्रह से बीस परसेंट है, ठीक है जी सर। सरकार सर बिल्कुल यही काम हो रहा है और हम लोग इसी लेवल पर काम कर रहे हैं और यहाँ इसीलिए बहुत डीप में जाकर हम काम कर रहे हैं। मेरे से कुछ हमारे परिवार के एमबीबीएस डॉक्टर है, वो जुड़े हुए हैं, वो जब मुझसे डिस्कस करते हैं तो वो यही कहते हैं यार तू कहाँ से ले आता है यार ये चीज़ें, हमने एमबीबीएस में नहीं पढ़ी, तू साले कहाँ से ला रहा बता। मेरे घर आते हैं स्पेशल और घर आके वो देखते हैं कि किस किस, जी गुड इवनिंग राजा बाबू सर, किस किस बुक का तो स्टडी कर रहा है। और जब मेरे यहाँ बुक्स का कलेक्शन देखते हैं तो उनको आश्चर्य होता है यार ये कौन सा राइटर है, कहाँ से ले आया तू, ठीक है। इसीलिए मैं कोई भी चीज़ मुझे पसंद आती जब तक मैं करता नहीं हूँ, जब तक मुझे चेंज नहीं मिलता, मुझे नींद नहीं आती दोस्तों रात रात भर, जब तक मैं वो काम नहीं कर जाता। इसलिए <coughs> जो मेरे साथ रहते हैं, जानते हैं मुझे, वो इसको बहुत अच्छे से जानते हैं। इसलिए मैं अलग अलग सेमिनार, मुझे नागपुर डॉक्टर संजय बडगे जी ने कहा था कि नागपुर लगाते हैं सेमिनार, मैंने कहा दोस्त मैं लगाने को तैयार हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ एक बार मेरे यहाँ लगे, सारे लोग मेरी क्लिनिक पे आए, मैं जो चीज़ बोल रहा हूँ उसका प्रूफ तो आपके सामने आना चाहिए। मैं जो चीज़ बना रहा हूँ कि भाई ये मैं बना रहा हूँ कि नहीं बना रहा हूँ, मैं खुद प्रयोग कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। आप में से अभी कई लोगों ने कहा कि भाई कोई भी कोचिंग क्लास चला रहे हैं, कई लोग ऐसे हैं जो खुद प्रैक्टिस नहीं करते, इधर उधर से चोरी छुपे, इधर उधर से कॉपी पेस्ट किया, आपको दे दिया, ठीक है। तो सबसे पहला मकसद ये होता है मैं सत्य हूंगा, ये सेमिनार प्रूफ कर देगा कि वाकई में मैं बिल्कुल सही काम कर रहा हूँ, ठीक है। और यही काम हमने कई लोगों को समझाया। अब देखो मैं किसी का नाम पर्टिकुलर नहीं ऐसे ले रहा हूं, राजा बाबू सर ने अपनी बच्ची को तैयार करा है गायनिक और ऑब्स्ट्रिक के लेवल पर। और मैंने उनसे बैंगलोर में प्रॉमिस लिया था, गुरुदेव आपको काम करना है सबसे पहले प्लांट्स पे। आप बिलीव नहीं करोगे, पूरे 115 प्लांट के बाप बेटी ने स्टडी करी है दोस्तों, आप बिलीव नहीं करोगे, ठीक है। और आज जो प्रैक्टिकल अनुभव है, हमारे ग्रुप के एकमात्र मेंबर हैं जिन्होंने आईडीसी में अपने पूरे डॉक्यूमेंट सबमिट किए, पूरा प्रूवन सबमिट किया है दोस्तों, ठीक है। इसीलिए ये सारी चीजें ऐसे नहीं आ जाएगी। सर 5 दिसंबर से शुरू हो रही है क्लास, आप मेरे ऐप पे देख सकते हो, ठीक है। तो ये ऐसे नहीं आ गई, उन्होंने अपना मोटिवेशन दिया, सब कुछ दिया अपना, ठीक है। इसीलिए हम लोग यही चाहते हैं कि आप, मैं अभी देखिए विनोद सर का मोटिवेशन, गौरव सर का मोटिवेशन, यश सर का देखिए, आप सीजी में आ, साहू सर का देखिए, पद्मिनी साहू मैम का देखिए, ठीक है। आप वहां पर जेठानी सर का देखिए, आप कुराहे सर का देखिए, ठीक है। बहुत सारे लोग हैं, जेठानी सर है, देवांगन सर का देखिए आप, ठीक है। ये सारे, आप कलकत्ता में जाइए, आप अभी एक लेडी डॉन थी, अभी दो दो तीन तीन हो गई, हमारी कविता मैम, हमारे लावण्या कोठारी मैम, ठीक है। आप देखो, देखते जाओ, आते, मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं, पांच साल के बाद ये जो ग्रुप ग्रुप चला आ रहा है ना, जितने ग्रुप ग्रुप की बात करते हैं, हम फैमिली की बात करते हैं। हमारे हर फैमिली में, आप सुरेंद्र बिरानी सर को देख लो, असम में एकमात्र है असम के, ठीक है। आपको देख लेना, ये अपने अपने एरिया में, महाराष्ट्र में चले जाओ आप, धनश्री मैम को देख लो आप, ज्योति कुलस्कर मैम को देख लो आप, आप बेंगलोर मलिका मैम को देख लो, सुमेश सर को देख लो, हमारे गुरुदेव वर्मा सर को, सब हम अलग अलग डिफरेंट एरिया के हैं। और मेरा प्रॉमिस है, पांच साल के बाद ये जितने डॉक्टर अगर इस लाइन को नहीं छोड़ेंगे, इनके पास किसी से बात करने का टाइम नहीं है। हमारा एक सबसे सीनियर डॉक्टर बताऊं, डॉक्टर शैलेंद्र चौहान, अहमदाबाद, और मैं आपको बहुत बड़ी खुशी देने जा रहा हूं, एक करोड़ बाईस लाख का हॉस्पिटल ही खरीद लिया है बंदे ने इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में। पांच साल हुए हमारी फर्स्ट बेच, वर्मा सर को याद होगा, हमारी फर्स्ट बेच के एक्टिव मेंबरों में से एक थे, याद है ना वर्मा सर? आज एक करोड़ बाईस लाख का उन्होंने एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल ही खरीद लिया। बोले मैं यहाँ कैंसर हॉस्पिटल डालूंगा। That is the genuinity, ये जेन्यून होता है सर, और वो जेन्यून पक्का कर दिया। हमारे ग्रुप में काफी ऐसे मेंबर है, डॉक्टर चमन सर, ठीक है, आप जान सकते हो साउथ के हीरो हैं, बहुत ब्रिलियंट काम कर रहे हैं, एक राइटर भी हैं और कैंसर पे काम कर रहे हैं, ठीक है। आप मलिका मैम को देख लो, इनके हॉस्पिटल जाओ आप देखो, ये बोलते हैं इलेक्ट्रोहोम्योपैथ। मेरा तो हॉस्पिटल दोस्तों जैसा मैं हूं वैसा ही है, आड़ा तिरछा, ठीक है, जैसा मैं बना सकता था मैंने बनाया, जिस जिस लेवल से मैं आज आया हूं सब आप लोगों के बदौलत आया हूं। तो मैं, मुझे कोई परवाह नहीं है, मैं अच्छा काम कर रहा हूं, सबके लिए कर रहा हूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि मेरे से सौ गुना ऊपर जाए, मुझे बहुत खुशी होगी। सबसे ज्यादा खुशी मुझे होती है कि हाँ यार हॉस्पिटल इस बंदे ने बनाया, बहुत जोरदार, ठीक है। आप पंजाब में देख लो, ठीक है, पंजाब में भी बहुत बढ़िया बढ़िया प्रैक्टिशनर हमारे इलेक्ट्रोहोम्योपैथ के बड़े बड़े डॉक्टर्स, जुगराज सर को देख लो आप, चरणजीत सर को देख लो आप, ठीक है, अभी भुल्लर सर को देख लो आप, देखो ये सब डंका गाड़ने वाले हैं दोस्तों। पाँच साल के अंदर देख लेना पंजाब में इन लोगों का नाम इतना शानदार हो जाएगा, बिल्कुल, ठीक है। अब देखो गौरव सर लिख रहे हैं आई लेवल पर मैक्सिमम फीडबैक सुपर है। सर आप सबको बताइए, गाइड कीजिए तो मैं मानूं आपको, ऐसे बोलने से काम थोड़ी होता है, ठीक है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, ठंड का समय है, गर्मी देते हैं सबको दोस्तों, ठीक है। आज हम जब बात करेंगे, हम आज का ईयर का लास्ट चैप्टर ले रहे हैं दोस्तों। आज हम बात करेंगे पूरा ईयर का डायग्नोसिस के पॉइंट के लेवल पर, ठीक है। जब हम, जी मलिका मैम बहुत बहुत धन्यवाद। कल हमने देख लिया था कहाँ पर कैसे कैसे आ रहा था दोस्तों। जब हम उससे आगे बढ़े तो हमने देखा इंडोलिम्फ में पोटेंशियल आ चुका है, ठीक है, या ये कहें इंडोलिम्फेटिक पोटेंशियल जनरेट करा चुके थे हम कल। आज उसके आगे देखते हैं कि इंडोलिम्फेटिक जब इंपल्सिस पोटेंशियल डेवलप हो गया तो वो कैसे काम करेगा दोस्तों। इंडोलिम्फेटिक या इंडोलिम्फेटिक पोटेंशियल वो इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल होता है जो स्केला टिम्पेनी के पेरिलिम्फ और स्केला मीडिया के इंडोलिम्फ के बीच में एक हेयर सेल्स के आउटसाइड के फ्लूइड में डेवलप होता है। वहाँ हमने देखा था एक इनर चैम्बर एक आउटर चैम्बर, ठीक है। वहाँ पर जो फ्लूइड कलेक्ट होता था, हमने कहा था कि यहाँ फ्लूइड कलेक्ट होता है, उस हेयर सेल्स के आउटसाइड में जो फ्लूइड होता है उस फ्लूइड में डेवलप होता है दोस्तों, ठीक है। अब फ्लूइड में जब डेवलप हो गया तो आपको पता है, हमने बताया था स्टेप्स के रीजन पे वहाँ पर फ्लूइड में इस प्रकार से मूवमेंट जनरेट होता है। तो कॉक्लियर फ्लूइड जो होता है दोस्तों, कॉक्लियर फ्लूइड्स इनर ईयर में एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड को कहते हैं। जो ईसीएफ होता है एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड, जो पर्टिकुलर कॉक्लियर फ्लूइड होता है वो इनर ईयर में होता है, सबसे अंदर होता है, ठीक है। और जब सबसे अंदर होता है दोस्तों तो वहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट रोल ये होता है, ये फ्लूइड जो होता है पेरिलिम्फ और एंडोलिम्फ होता है दोस्तों, जिसमें जिसकी जो कंपोजिशन आप देखते हो ना, दोनों के डिफरेंट है, दोनों का वर्क डिफरेंट है, लेकिन काम दोनों मिलकर करते हैं, ठीक है। दोनों डिफरेंट है लेकिन दोनों का काम हमने कल देखा था क्या होता है पेरिलिम्फ, क्या होता है एंडोलिम्फ, दोनों का काम अलग अलग है, लेकिन दोनों के काम जो होता है कॉम्बिनेशन में जो होता है क्लियरिटी के साथ होता है। कैसे? अगर आप पेरिलिम्फ की बात करो, स्केला वेस्टिबुली और स्केला टिम्पेनी पेरिलिम्फ के साथ फिल्ड होती है, हमने पहले भी पढ़ा, फिर हम समझ रहे हैं, जो कि एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड के कंपोजिशन में बिल्कुल सिमिलर होता है, बिल्कुल। लेकिन याद रखिएगा जब एक्स्ट्रा सेल्यूलर की बात होगी तो वहाँ पर इतना सोडियम मॉलिक्यूल्स नहीं होता है जितना यहाँ पर होता है, ठीक है। और सोडियम आयंस के हाई कंसंट्रेशन के द्वारा पूरा फंक्शन होता है। हमने पढ़ा था कि यहाँ पर सोडियम चैनल ओपन होता है, सोडियम यहाँ पर बहुत ज्यादा कलेक्ट होता है, इसलिए सोडियम हाई कंसंट्रेशन में पेरिलिम्फ में पाया जाता है। माइंड को नोट कर लेना इस बात को। दूसरी बात, जब इंडोलिम्फ की होगी तो इंडोलिम्फ में क्या हुआ, स्केला मीडिया इंडोलिम्फ के साथ पूर्ण रूप से फिल्ड होता है दोस्तों, जिसमें हाई कंसंट्रेशन में क्या होता है, पोटेशियम आयन होता है। सोडियम और पोटेशियम आयन, एक अंदर जा रहा, एक बाहर आ रहा, एक अंदर जा रहा, एक बाहर आ रहा। यही आप किडनी के लेवल पर भी देखते हो दोस्तों, याद रखना। तो जब पोटेशियम आयन यहाँ पर आप देख रहे हो हाई कंसंट्रेशन में इसमें होता है और लो कंसंट्रेशन में यहाँ पर सोडियम आयन होता है, अर्थात सोडियम आयन बाहर निकल गया, पोटेशियम आयन अंदर चला गया, इसलिए यहाँ पर आपको सारी चीज नजर आती है। लेकिन जब स्केला मीडिया की स्टडी करते हो तब आप यहाँ पर स्ट्राया वेस्कुलरिस होती है, जिसके द्वारा पोटेशियम आयन का कंटिन्यू सीक्रेशन होता रहता है। यानी कुछ चीजें ऐसी अकॉर्डेंसी के साथ होती है, उस अकॉर्डेंसी के लेवल पर आप देखेंगे कि सोडियम अंदर जा रहा है, पोटेशियम बाहर जा रहा है। ये प्रोसेस नॉर्मली होती है। यही प्रोसेस आपको याद हो एंटी डाययूरेटिक हार्मोन के लेवल पर आपको नजर आएगी, किडनी के लेवल पर। इसीलिए मैं आपको कहता हूं जब किडनी के लेवल पर प्रॉब्लम आती है तो आपको बोलता हूं S six C six L one Y B दे दीजिए, नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। नेगेटिव में या न्यूट्रल में दे दीजिए, सेकंड डायल्यूशन में दे दीजिए, नॉर्मल हो जाएगा। बोलता हूं ना, ऐसे ही नहीं बोलता हूं, मैंने पांच से छह साल उस पर काम किया है, ठीक है। मेरे मेंबर हैं डॉक्टर राधेश्याम कुमरावत है, डॉक्टर गजेंद्र दसुंदी है, डॉक्टर बी एल बिरला जी हैं, डॉक्टर मोहन पटेल खंडवा से हैं। हम लोगों ने बहुत काम किया है इस पे, और रिजल्ट जब हमारे सामने लेकर आए तब वो लोग बोलते थे अरे सर आपने तो इतनी बड़ी मुश्किल हल कर दी है कि सारी प्रॉब्लम सॉल्व होने लग गई है दोस्तों, ठीक है। इसलिए ये चीजें जब तक प्रैक्टिकल में भी मैन परफेक्ट वाला फार्मूले पे नहीं आओगे, केवल पेटेंट पे रहोगे, कभी नहीं कर सकते। इसलिए ये पीछे रह गया। लेकिन आज आप और मैं मिलकर ये काम कर रहे हैं ना, हम पेटेंट को भी सपोर्ट करेंगे, मना नहीं कर रहे हैं, लेकिन पहले हम सीखे तो सही। हम जब सीखते हैं तब रिजल्ट हमको नजर आता है दोस्तों। जब आप इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल की बात करते हो तो दोस्तों पोटेशियम कंसंट्रेशन में डिफरेंसेस होना पेरिलिम्फ और इंडोलिम्फ के बीच में एक इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल के डिफरेंसेस के डेवलपमेंट के लिए बहुत जरूरी होता है, बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी करता है। यानी यहाँ पर सोडियम और पोटेशियम का अप एंड डाउन होगा ना, तभी फंक्शन वहां पर जनरेट करेगा। इसीलिए इंडोलिम्फ में पोटेंशियल पोस्चर जब वहां पर दो स्पेशली जो पॉजिटिव होता है तो याद रखना, अभी तक हमने पढ़ा था माइनस था, minus sixty minus fifty MV, लेकिन यहाँ पर जो पर्टिकुलर पोटेंशियल होगा पॉजिटिव होगा, यानी प्लस एटी एमवी के आसपास इंडोलिम्फ में इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल मौजूद होता है। और जब प्लस एटी एमवी के आसपास होगा तब पूरा हियरिंग सेंसेशन आपको सुनाई दे जाएगा दोस्तों। इसीलिए याद रखिए कॉक्लियर पोटेंशियल का महत्व आपको पता होना चाहिए कि कॉक्लिया के लेवल पर जो पोटेंशियल हो रहा है वो पॉजिटिव पोटेंशियल है, और पॉजिटिव पोटेंशियल ही हियरिंग की आपकी एक एबिलिटी को दर्शाता है। यानी हेयर सेल का जो लोअर पोर्शन होता है, हेयर सेल का जो लोअर पोर्शन होता है पेरिलिम्फ के अंदर बात करता रहता है, वहां पर नहाता रहता है दोस्तों।
हेयर सेल का head position specially lamina reticularis में पेनिट्रेट कर जाता है, अंदर चला जाता है और इंडोलिम्फ के साथ बात करता रहता है। मतलब एक पार्ट आप देख रहे हो पेरिलिम्फ, एक पार्ट देख रहे हो इंडोलिम्फ में जाकर नहा रहा है। इसका क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये नहीं, इंडोलिम्फ का एक पॉजिटिव पोटेंशियल होता है जो प्लस एटी एमवी होता है। इसीलिए हेयर सेल्स के अंदर आपने इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल देखा था, मैंने आपको बताया था माइनस सिक्सटी एमवी था, ठीक है। तो एक में माइनस सिक्सटी एमवी, एक में प्लस एटी एमवी, अगर ये है तो क्या होगा? आप देखो पेरिलिम्फ के कंपैरिजन में अगर आप देखोगे दोस्तों तो 80 और 60 कितना हुआ, ठीक है, 80 और 60 जब जोड़ते हो तो माइनस वन फोर्टी एमवी के इंडोलिम्फ के लो पोर्शन में आपको देखने को मिलेगा। इतना ज्यादा वहां पर डीप में चला जाएगा। इसीलिए हाई पोटेंशियल डिफरेंशियल जब हेयर सेल्स को सेंसिटिव कर देगा और इसीलिए हेयर सेल्स की एक्साइटेबिलिटी बहुत तेजी के साथ इंक्रीज हो जाएगी और इसी के कारण सेल्स का रिस्पॉन्स इंक्रीज हो जाता है और प्राय स्टेरोसीलिया का जो स्लाइट मूवमेंट होता है बहुत तेजी से होता है और जैसे धीरे धीरे वहां पर मूवमेंट जनरेट होता है हियरिंग का सेंसेशन कंप्लीट हो जाता है। इसीलिए दोस्तों यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि जब स्टेरोसीलिया का यहाँ पर स्लाइट मूवमेंट जनरेट होता है तो सबसे पहला एक्शन पोटेंशियल जो ऑडिटरी नर्व फाइबर पर डेवलप होता है, यही चाहते हैं हम लोग कि ऑडिटरी नर्व फाइबर पर किसी प्रकार से एक्शन पोटेंशियल जनरेट हो और ये नर्व फाइबर सेरिब्रल कॉर्टेक्स को जाकर मैसेज दे कि हाँ देखो साहब यहाँ पर इंपल्सेस आ गए, अब आप सुन लो क्या बोलना चाह रहा हूं। नर्व फाइबर डायरेक्ट कहता है आप सुन लो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, ठीक है। और नर्व वहां से आपको मैंने बताया था सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे कि एक नर्व दस दस हजार न्यूरॉन से एक समय में कांटेक्ट करती है, टेन थाउजेंड प्लस न्यूरॉन से एक नर्व का सेंसेशन, यानी एक नर्व के डेंड्राइट्स के लेवल पर डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट, इतना सरफेस एरिया होता है। इसीलिए मिलियंस हम बोल सकते हैं कि मिलियंस ट्रिलियंस के लेवल पर जो न्यूरॉन्स होते हैं वो अलग-अलग काम के लिए इसीलिए जिम्मेदार होते हैं दोस्तों। इसीलिए जब action potential auditory nerve fibre में देखोगे ना, बहुत सारे काम आपको नजर आएंगे, यानी कॉक्लियर माइक्रोफोनिक पोटेंशियल के द्वारा ऑडिटरी नर्व फाइबर में एक्शन पोटेंशियल जनरेट हो चुका है दोस्तों, और ये ऑल और नल लॉ को ओबे करता है, यानी वन साइडेड में जाएगा, या तो जाएगा वन साइडेड में या बिल्कुल नहीं जाएगा, दोनों चीज। तो यहां पर ऑल और नल लॉ को फॉलो करता है और इसका डेफिनेट थ्रेशोल्ड होगा, यानी जो रिफ्रैक्टिव पीरियड होता है, कितनी स्ट्रेंथ में कितने पिच में वॉइस आई है, उसी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग वहां पर दोस्तों सेंसेशन आपको महसूस होगा, जो रिफ्रैक्टरी पीरियड कहलाएगा। इसीलिए दोस्तों जब हाई फ्रीक्वेंसी पर आएगा एक्शन पोटेंशियल के जो सिंक्रोनाइजेशन होती है वो डिसअपियरेंस हो जाती है दोस्तों, और सिंगल स्पाइक वहां पर उत्पन्न होती है, हल्का सा आपको सेंसेशन वहां पर देखने को मिलता है। लेकिन याद रखिएगा जब भी कॉक्लियर माइक्रोफोनिक पोटेंशियल का डेवलपिंग होगा उसके बाद जो एक्शन पोटेंशियल होता है 0.5 से 1।
मिली सेकंड में अपीयर होता है, यानी 0.5 से 1 मिली सेकंड में अपीयर होकर कंप्लीट हो जाता है। इसीलिए रिकरेंट, जैसे मैं बार बार बोल रहा हूं, एक बार गया, कंप्लीट हुआ, खत्म हो गया, दूसरी बार गया, कंप्लीट हुआ, खत्म हो गया। इसीलिए रिकरेंटली ये वहां पर 0.5 से 1 मिली सेकंड में एक वर्ड का पूरा हियरिंग सेंसेशन आपको कान के माध्यम से, सेरिब्रल कॉर्टेक्स के नर्व फाइबर के माध्यम से, एक्शन पोटेंशियल के ट्रांसमिशन से आपको हियरिंग हो रहा है। ये अगर साइंस आपको नजर आ गया तो आपको क्लियर हो जाएगा। आपको ये क्लियर हो जाएगा यदि हम साउंड की प्रॉपर्टी की बात कर लें, जैसे मैंने कहा मैं सिंगल बोल रहा हूं, अभी मैं साथ में डीजे बजा दूं, म्यूजिक बजा दूं, आपको मेरी बात सुनाई देगी? नहीं सुनाई देगी ना। ऐसा क्यों हो रहा है भाई? क्या प्रॉपर्टी है साउंड की? साउंड की प्रॉपर्टी बहुत महत्व रखती है यहाँ पर। जब आप साउंड की बेसिक प्रॉपर्टी की बात करोगे, दो होगी, एक होगा पिच, साउंड का पिच कैसा है, और दूसरा होगा दोस्तों लाउडनेस, कितनी भारी है। ठीक है, आप कहते हो अरे यार देखना ये लड़की की कितनी बार, लता मंगेशकर की क्या आवाज है यार, मस्त मजा आ गया। मोहम्मद रफी और कोई कहता है नहीं सर किशोर साहब की आवाज कितनी मस्त है, मजा आ गया। ठीक है, बोलते हैं ना, अरे यार अमरीश पुरी की आवाज है, बिल्कुल लाउडनेस आवाज है यार, कितनी भारी आवाज है, बोलते हो ना आप। ये वही चीज है, यानी ये साउंड की प्रॉपर्टी होती है। और आप प्रॉपर्टी को जब विजिबिलिटी के लेवल पर देखते हो तो आप याद रखिएगा पिच कैसे डेवलप होता है। साउंड वेव्स की फ्रीक्वेंसी के ऊपर साउंड की पिच डिपेंड करती है, कितनी फ्रीक्वेंसी में आ रही है दोस्तों, उस फ्रीक्वेंसी के लेवल पर होता है। कई बार आप देखते हो मिलिट्री मैन होता है, वहां पर फ्रीक्वेंसी सेट करता है भाई, वायरलेस से जब बात होती है फ्रीक्वेंसी सेट करता है, जब फ्रीक्वेंसी मैच कर जाती है, आप मिर्ची सुनते हो ना एफएम बैंड पे, आप फ्रीक्वेंसी सेट करते हो ना, उसी प्रकार से साउंड की फ्रीक्वेंसी हर्ट्ज में एक्सप्रेस्ड होती है दोस्तों। यानी ह्यूमन ईयर की अगर आप बात करते हो, जो ऑडिबल साउंड की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो 20 और 20,000 हर्ट्ज के पर साइकिल पर सेकंड के बीच होती है दोस्तों। जो सबसे ज्यादा ग्रेटेस्ट सेंसिटिविटी की रेंज होती है वो 2000 और 3000 हर्ट्ज साइकिल पर सेकंड के बीच में देखने को मिलती है दोस्तों। यानी ये फ्रीक्वेंसी होती है कि 2000 3000 हर्ट्ज जो है सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी, इस फ्रीक्वेंसी के लेवल पर आप वहां पर साउंड को सुन सकते हो। लेकिन जब लाउडनेस आती है, लाउडनेस या इंटेंसिटी ऑफ साउंड वेव, यानी साउंड वेव के एम्पलीट्यूड पर डिपेंड करती है, ये डेसिबल में एक्सप्रेस किया जाता है, इसको डीबी में एक्सप्रेस किया जाता है दोस्तों। और जो साउंड वेव का जो थ्रेशोल्ड होता है उसकी इंटेंसिटी होती है वो कांस्टेंट बिल्कुल नहीं होती है, ये साउंड की फ्रीक्वेंसी के अकॉर्डिंग वरीज होती है। आप देख लो, एक बार ढोल बजा, ढोल बजने के बाद एकदम बारीक सी बांसुरी बजने लग गई, हो गई ना चेंज फ्रीक्वेंसी, यानी कम ज्यादा होती रहती है। तो जहां पर आप डीजे बजाते हो तो डीजे में भी आप देखो फ्रीक्वेंसी कम ज्यादा होती रहती है, इसलिए उसको लाउडनेस कहते हैं। हम आवाज से चिल्लाते तो एक जैसे आवाज से चिल्ला नहीं सकते आप।
बिल्कुल नहीं चिल्ला सकते। कई बार आपको रुक के धीरे बोलना पड़ेगा, यानी लाउडनेस को आपको कम ज़्यादा करना पड़ेगा। इसीलिए आपके घर में जब टीवी ज़ोर से आवाज़ में आता है, आप पढ़ाई कर रहे होते हो या पेशेंट देख रहे होते हैं, आप चिल्लाते हो, ए आवाज़ कम कर टीवी की, ठीक है, सुनाई नहीं दे रहा, मैं यहाँ पेशेंट देख रहा हूँ, ऐसा वैसा आप बोल देते हो, क्योंकि लाउडनेस के लेवल पर आ रही है, पिच के लेवल पर आ रही है। इसीलिए आपको ये सारी चीजें आपके टेबल प्रैक्टिस में वहाँ पर यूज करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा भाई? क्योंकि आप एप्रिसिएशन करते हो, appreciation of loudness of sound, यानी जब आप ऑडिटरी डिफेक्ट की स्टडी करोगे तो आपको सबसे पहले ये पता करना पड़ेगा कि साउंड की लाउडनेस का एप्रिसिएशन क्या है, आप उसको कैसे अप्रिशिएट करते हो, वो एप्रिसिएशन सबसे इंपॉर्टेंट होता है। यानी साउंड की लाउडनेस का एप्रिसिएशन ऑडिटरी नर्व की एक्टिविटी पर डिपेंड करता है दोस्तों कि ऑडिटरी नर्व काम कैसे कर रही है। यानी साउंड की इंटेंसिटी या लाउडनेस दो फैक्टर के साथ सीधा कॉन्सेंट्रेट करता है, कॉरिलेट करता है दोस्तों। कैसे? ऑडिटरी नर्व के इंडिविजुअल फाइबर से वहाँ पर डिस्चार्ज की रेट क्या है, ठीक है, ये एडिट ऑडिटरी नर्व है, इसकी कई फाइबर्स है, उन प्रत्येक फाइबर के माध्यम से जो पोटेंसी जब जनरेट हो रही है उनका डिस्चार्ज पॉइंट क्या है, डिस्चार्ज की रेट क्या है वहां, उसके ऊपर डिपेंड करती है। दूसरा, total number of nerve fibre discharging कितने कर रहे हैं भाई, कई नर्व फाइबर तो सुनने रहते हैं, कोई मतलब ही नहीं उसको। कई नर्व फाइबर में सेंसेशन डिस्चार्ज हो रहे हैं तो वहाँ पर कितने नर्व फाइबर काम कर रहे हैं, उनकी सिंगल सिंगल अपनी अलग अलग प्रॉपर्टी होती है। लेकिन जब संयुक्त रूप से काम कर रहे हैं तो total number of nerve fibre कितने डिस्चार्ज कर रहे हैं इंपल्सेस को, उसके ऊपर पूरा हियरिंग कैपेसिटी डिपेंड करता है। इसलिए मैंने आपको कहा कि जब आप हियरिंग डिफेक्ट को ठीक करने के बात करते हो, आप नर्व फाइबर पे बात करो, आप C five negative G negative के लेवल पर चले जाओ, आप देखो नर्व का लेवल बहुत तेजी से रीजनरेट होना शुरू होता है। अभी हमारे ग्रुप में आज आफ्टरनून क्लास में भी एक डॉक्टर ने बताया, मैंने डिफनेस की कंडीशन बोले दो से ढाई महीने में हंड्रेड परसेंट रिजल्ट लिए तीन पेशेंट के, दो से ढाई महीने में। और जब दो से ढाई महीने में आपको ये रिजल्ट मिल रहा है तो इससे बेटर रिजल्ट अगर मॉडर्न साइंस नहीं दे पाता है दोस्तों, तो ये एक इलेक्ट्रोहोम्योपैथी का चैलेंज है। ये इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के सही साथ सही साहित्य और सही प्रकार के प्रोटोकॉल सिलेक्शन के बेसिस पे रिजल्ट दिखाना एक बहुत बड़ा चैलेंज है दोस्तों। इसीलिए जब साउंड का लाउडनेस आप इंक्रीज करते हो तो ये दोस्तों लार्ज वाइब्रेशन को प्रोड्यूस करता है। मैंने आपको कई बार उदाहरण दिया, मैं जैसे बोल रहा हूं और मेरे साथ में एक डीजे को लगा दो आप और डीजे बजा दो, जोरदार म्यूजिक बजा दो, टीवी चालू कर दो और बहुत ज्यादा टीवी की आवाज कर दो, क्या होगा? जब बहुत ज्यादा साउंड आपके ईयर में आएगा तो पर्टिकुलर टिम्पेनिक मेम्ब्रेन में बहुत ज्यादा वाइब्रेशन होगा, ठीक है। और जब वाइब्रेशन को प्रोड्यूस करेगा जो कि बेसिलर मेम्ब्रेन की लार्जर एरिया पर स्प्रेड कर जाएगा, पूरी बेसिलर मेम्ब्रेन के लार्जर एरिया पर ये चला जाएगा। और जब लार्जर नंबर के हेयर सेल्स को ये एक्टिवेट करेगा तो जब पूरी लार्जर साइज़ के हेयर सेल को एक्टिवेट कर देगा तो क्या होगा? बहुत सारी ऑडिटरी नर्व फाइबर को रिक्रूट करता है। बहुत सारे ऑडिटरी नर्व फाइबर उसमें इन्वॉल्व हो जाएँगे। इसीलिए एक्शन पोटेंशियल की फ्रीक्वेंसी भी इंक्रीज हो जाती है। और जब एक्शन पोटेंशियल की फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो जाएगी दोस्तों, आपको कुछ भी सुनाई नहीं देगा। अगर कोई वहाँ पर साउंड भी आ रहा है, भर्र भर्र करके आप देखो, वहाँ पर आपके मकान में अगर कांच के ग्लास लगे होते, खिड़की लगी होती है तो वो भी साउंड करता है। ठीक है? आपके घर में अगर कोई चीज़ रखी होती है किसी चीज़ पे तो वो भी साउंड करके वाइब्रेट करती है। ठीक है? वही काम आपको आपके ईयर के अंदर नज़र आएगा दोस्तों। याद रखना, ये साउंड के लोकलाइजेशन के लेवल पर डिपेंड करता है कि साउंड का लोकलाइजेशन कहाँ हो रहा है, किस पार्ट पे वो जा रहा है। दोस्तों, साउंड लोकलाइजेशन वो एबिलिटी होती है, ये जो ये डिटेक्ट करती है कि वो कौन सा सोर्स है जहाँ पर साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। ठीक है, कौन सा सोर्स है जहाँ पर साउंड प्रोड्यूस हो रहा है या डायरेक्शन कहाँ पर है। यदि आप सीधे जा रहे हो और मैं पीछे से आवाज़ दे रहा हूँ, सुनना देवांगन सर, ठीक है, तो आप पलट के देखोगे यार किसने मेरा नाम लिया। ठीक है, ये साउंड के सोर्स के ऊपर डिपेंड करता है, जहाँ से साउंड आप किसी भी टेबल पर वेव के रूप में ट्रेवल कर रहा हो, उस बात पर पूरा डिपेंड करता है। यानी ये सर्वाइवल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों। यदि आप डीफनेस में आप बहरे हैं, आप रोड के बीच में जा रहे हैं, पीछे से ट्रक आ रहा, ठोक के चला जाएगा, ठीक है, इसलिए आपके सर्वाइवल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और याद रखिएगा, वे हम जब मूविंग ऑब्जेक्ट जैसे व्हीकल प्रोटेक्ट करने में हेल्प करने का काम करता है, अगर कोई भी जरा सा भी आपको साउंड सुनाई दिया, आप रोड से अलग हट जाते हो, रोड से अलग हट जाते हो मतलब आप व्हीकल के लेवल पर जब किसी प्रकार के साउंड्स के लेवल पर जा रहे हो, आप तुरंत बच जाओगे दोस्तों। लेकिन अगर यहाँ पर सेरिब्रल कॉर्टेक्स और मीडियल जेनिकुलेट बॉडी साउंड के लोकलाइजेशन के लिए डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल होता है। अगर आप इस चीज़ को समझ रहे हो ना, सेरिब्रल कॉर्टेक्स और मीडियल जेनिकुलेट बॉडी साउंड के लोकलाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो याद रखिएगा आपके हेड ऑयल में, याद रखिएगा आपके हेड ऑयल में जिस नर्व के लेवल पर आपको सेंसेशन देना है, यदि आपको पता है आपने A two F two S twelve C five W का प्रोटोकॉल तय किया है और फोरहेड के ऊपर अप्लाई करा रहे हो पूरा, जो हेयर ऑयल दूर नहाने के बाद लगा रहे हो, तो आप मान के चलो आप उस नर्व के लेवल पर ऑडिटरी नर्व को भी आप वहाँ पर कहीं ना कहीं उस पर्टिकुलर एरिया को प्रभावित कर रहे हो। याद आया आपको? मैंने आपको चार पाँच एरिया बताए थे, सत्रह अठारह उन्नीस इकतालीस बयालीस बाईस, याद आया? तो ये एरिया को आप वहाँ पर डायरेक्टली टच कर रहे हो और टच कर रहे हो तो उसका बेनिफिट आपको हियरिंग टेंडेंसी पर भी नजर आता है। और वही चीज मैं आपको कह रहा हूँ, बैक साइड से जब आप बी लगा रहे हो, फ्रंट साइड से जब आर ई लगा रहे हो, डब्ल्यू लगा रहे हो, आप जी का प्लग कर रहे हो, डब्ल्यू का प्लग कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो? आप डब्ल्यू का स्मेल दे रहे हो, आप क्या कर रहे हो? अभी मैं आपको बताऊँगा तो आपको आश्चर्य होगा। अभी महाराष्ट्र का एक केस डॉक्टर संजय पटेल जी ने मुझे भेजा था। महाराष्ट्र का केस था, माउथ का अल्सर था, ठीक है। आज मैं आपके फोर्थ पार्ट फोर में डालूँगा उसका प्रोटोकॉल। अभी फिफ्टीन डेज हुए, पेशेंट ने अपने हाथों से लिखकर डाला है, इससे बड़ा प्रूफ कुछ नहीं मिलेगा आपको। पेशेंट बोलता है कि मेरे मुँह में पूरी स्वेलिंग हो गई थी, मेरा मुँह पूरा सूज गया था, उसको पता नहीं है उसे टंग कैंसर है, और टंग कैंसर में पंद्रह दिन में रिजल्ट है। पेशेंट बोल रहा है मुझे बहुत रिलीफ है, मेरा स्वेलिंग उतर गया, मेरे जुबान में दर्द कम हो गया। अभी आप मुझे बताओ कि 10 से 15 दिन में टंग कैंसर का पेशेंट बोल रहा है कि मेरा दर्द कम हो गया, और क्या प्रोटोकॉल दिया वो भी मैं आपको वहाँ पर प्रूव करके दिखा दूँगा। जब ये प्रोटोकॉल के माध्यम से हमने ऑथेंटिकली प्रोटोकॉल बनाकर उसको दिया तो रिजल्ट क्यों नहीं मिलेगा भाई? कोई जरूरी है कि हर आदमी कैंसर स्पेशलिस्ट, हम भी कैंसर स्पेशलिस्ट हैं, ठीक है। हमारा ग्रुप का पूरा मेंबर कैंसर स्पेशलिस्ट है, उनको पूरा कैंसर पे प्रोटोकॉल याद है, मुंह जबानी याद है। आप, मैं आप सबसे यही उम्मीद करता हूं कि जितने लोग इंटरेस्टेड है सारे लोग, हमारे छबीलाल जी ने नेपाल से दो केसेस मुझे भेजे हैं, दोनों केसेस के लेवल पर, एक को तो ब्रेस्ट कैंसर में रिजल्ट आ चुका है और एक केसेस में अभी उन्होंने उनके परिवार के मेंबर को भेजा है जो अर्थराइटिस के लेवल पर प्रभावित है, लेकिन एक्चुअल में वो अर्थराइटिस नहीं है, ओस्टियोपोरोसिस है सीवियर, क्योंकि उन्होंने बिफोर टाइम से पहले ही यूट्रेक्टो मतलब हिस्टेक्टोमी करवा लिया था, यूट्रस पूरा रिमूव करवा लिया था, ठीक है। उसके कारण हार्मोनल इम्बैलेंस हो गए और ओस्ट्रोजन बहुत ज्यादा वहाँ पर बनने के वजह से आप देखिएगा उनको बोन में से कैल्शियम बहुत ज्यादा निकल रहा है और बहुत ज्यादा फ्रेजाइल बोन है, बहुत ज्यादा प्रेशर ही नहीं आ रहा वहाँ पे। आप इससे उम्मीद लगा लो। तो ये हमारा कॉन्सेंट्रेशन वे है कि हम कैसे डायग्नोसिस कर रहे हैं, ठीक है। केवल general tonic C four S five R E D five में, ठीक है, मल्टीविटामिन वन और मल्टीविटामिन टू और specially all pain cure oil, केवल इतना देने से with in one month result आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। क्योंकि हम लोग कॉन्सेप्ट बेसिस पर जा रहे हैं, हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है, ये हम लोग जानते हैं। लास्ट पॉइंट करते हैं डिस्कस दोस्तों हम ऑडिटरी डिफेक्ट, और मैं आपके लिए स्पेशल टेस्ट लेकर आया हूं। ये मेरे सब्जेक्ट में नहीं था, लेकिन आप लोगों ने मुझे कहा था कि सर आप टेस्ट बताओ, ठीक है। मैंने दो तीन मेरे डॉक्टर है जो ईएनटी कर रहे थे, उन लोगों से मैंने डिस्कशन किया और वो पूरी डिस्कशन को नोट किया पॉइंट को, और उस पॉइंट के बिहाफ पर आपको बता रहा हूं ताकि आप लोगों को ईयर के लेवल पर भी बहुत सारी जानकारी मिल जाए। दोस्तों जब ईयर का इस पूरे प्रोटोकॉल को आपने समझा तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, नर्व से रिलेटेड लिंक है, ठीक है। आपको केवल एक्सटर्नल, मिडिल और इंटरनल ईयर के फिजियोलॉजी जानना है कि वहाँ पर हो क्या रहा है, ठीक है। आपको मैंने पूरा बताया। अब आपको मैंने ये बताया कि बाहर के लेवल पर प्रोटोकॉल क्या, मिडिल लेयर पर प्रोटोकॉल क्या, इनर लेयर पर क्या। आप अगर बाहर जा रहे हो तो S one C one A one से काफी है, अंदर जा रहे हो तो एस फाइव सी फाइव से ही काफी है, एस फाइव सी थ्री या एस थ्री सी फाइव से ही काफी है। लेकिन जब इनर लेवल पर जाओगे तो Gangrena fort negative, C five G negative, भूलना नहीं, ठीक है, कभी नहीं भूलना।
सौ परसेंट अगर रिज़ल्ट लेना है, कभी नहीं बोलना, ठीक है? ईयर ड्रॉप बनाना है A two C four C five दो में से एक। A two C four C five L one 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 G B W ये प्रोटोकॉल के अलावा कुछ नहीं है। आप डी फोर में बनाओ ईयर में अगर आपको डी फोर में बेस बनाओ और बेस बनाकर दोस्तों डायरेक्ट टेन एमएल में सिक्स ड्रॉप अगर आपको नेगेटिव देना है। टेन एमएल में थर्टी ड्रॉप अगर आपको पॉजिटिव देना है। कुछ नहीं करना। सफिशियंट है किस केस में आपको देखना है। अगर आपको डायरेक्ट और ब्रिलियंट रिज़ल्ट चाहिए डायरेक्ट आरएस लीजिए पाँच एमएल उसमें आप अकॉर्डिंग टू कंडीशन बेस बना के दस ड्रॉप डाल दीजिए। अगर आपको नेगेटिव भेजना है दस ड्रॉप पॉजिटिव भेजना है थर्टी ड्रॉप आप उसी में उसी बेस का डाल दीजिए और उसकी प्लग करा दीजिए। मैं आपको चैलेंज करता हूँ, आप रिज़ल्ट लेकर देखिएगा और मुझे फीडबैक बताइएगा। जो आपने अपने लाइफ में नहीं देखा होगा ना, वो फीडबैक देखेगा। अभी मेरे पास चार महीने का एक बच्चा आया था, भयंकर कान ओटोरिया हो रहा। चार महीने का बच्चा भाई, उसको सर्दी देखी तो बिल्कुल ऐसी हरी कच्छ, बिल्कुल नोज़ उसकी बिल्कुल हरी, यानी डेफिनेटली मान के चलिएगा दोस्तों, उसको कहीं ना कहीं उसकी माँ बाप से एलर्जी भी मिल रहा है और न्यूमोनिया भी खतरनाक है, ठीक है। C five P one F one W उसको मैंने कहा कि आप भी स्मेल कीजिए, उसकी माँ को कहा और साथ में कहा कि इसको भी बच्चे को स्मेल कराइए। मैंने फ़र्स्ट टाइम किसी बच्चे को चार महीने के बच्चे को स्मेल कराया। आप बिलीव करोगे, दो दिन कराने के बाद बच्चे का जो हरा, जो नोज़ आ रहा था, म्यूकस आ रहा था, पूरा व्हाइटिस कन्वर्ट हो गया, पूरा whitish. C five P one F one W याद रखना, ठीक है। और दो दिन बाद उसकी मिसेस मतलब उसकी माँ ने मुझे फ़ोन किया कि सर ऐसा ऐसा हो गया है। मैंने कहा आप कंटिन्यू करो, बेनिफिट हो गया आपका बच्चे को, अब कुछ नहीं होगा। और कान में मैंने उसको कहा था यही प्रोटोकॉल आप सी फाइव जी का नेगेटिव में बना के दिया था, टेन टेन ड्रॉप दोनों मैंने पांच एम एल आर एस में डाला था और उसको कहा था कान में लगा दो। और जब वो लगाने लगे, आज ये कंडीशन है सेवन टू एट डेज हुए सेवन टू एट डेज के बिहाफ पर रिजल्ट ये है दोस्तों, एटी परसेंट बच्चा जो है स्वस्थ हो चुका है, बढ़िया सोता है, बढ़िया खेलता है, बढ़िया कूदता है, सर्दी उसकी रिड्यूस होती जा रही क्योंकि पूरा प्रोटोकॉल सर्दी का उसकी माँ को दिया गया। P five L one B chronic coryza के लेवल पर P five L one B is a miracle protocol. P five L one B D five में, गैंग्रीनाल फोर डी फाइव में, इट्स अ मिरेकल, आप ट्राई करके देखिएगा, ठीक है। और दोनों को दिया गया, माँ को दिया गया, माँ के दूध से बच्चे को मिल रहा है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एक्सटर्नल वहाँ पर स्मेल का मैंने ज़रूर कराया और मुझे बहुत अच्छे फीडबैक मिले दोस्तों। इससे मेरा कॉन्फिडेंट हुआ कि मैं आपको बताऊँ कि पीडियाट्रिशियन में भी हम यूज कर सकते हैं। अभी मैंने केवल तीन बच्चों पे प्रोटोकॉल आजमाया, धीरे धीरे मैं और बढ़ा रहा हूँ, मेरा विस्तार बढ़ा रहा हूँ। हमारे यश सर इसमें शामिल है, यश सर भी इस चीज को प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। और यही कारण है हम लोग अपने प्रोटोकॉल्स आपने शेयर करते हैं, आप अपने प्रोटोकॉल हमारे ग्रुप में शेयर करते हो, तो हम एक नहीं है, हमारे सौ हाथ हो गए, ठीक है। अब सौ हाथ से एक हजार हाथ चाहिए हमको, जब एक हजार हाथ हो गए तो पूरे इंडिया में स्मेल ही स्मेल का डंका चलेगा। जो लोग प्रैक्टिस नहीं करते थे वो मुझे पर्सनली फोन करके बोलते हैं आपका यूट्यूब पे वीडियो सुना, उसमें स्मेल बताया था, हमने भी डब्ल्यू डी फोर स्मेल बना के सुंगाया।
जिन लोगों को हेडेक होता था, हमने हेडेक की गोली बंद करवा दी, इतना बढ़िया रिज़ल्ट। तो ये कहाँ से आया भाई? आपकी और मेरी मेहनत का फल है जो दूसरे भी ले रहे हैं मज़े। ठीक है? हम भी चाहते हैं ईएच को मान्यता मिले, इसी भी आप पर मिले कि प्रूफ हम करके बता रहे हैं। हमारा काम जितना हम कर रहे हैं, हमारे सारे डॉक्टर कर रहे हैं दोस्तों, याद रखिएगा। तो जब ऑडिटरी डिफेक्ट के लेवल पर आप आ रहे हो तो आपको याद रखना है, ऑडिटरी डिफेक्ट के कॉजेस और उसके टाइप्स पर जाइए। ऑडिटरी डिफेक्ट है जब आप टेबल प्रैक्टिस में देखते हो तो याद रखना ये पार्शियल होता है या फिर कंप्लीट होता है। ठीक है, पार्शियल होता है या कंप्लीट होता है या मॉडर्न साइंस का मानना है, लेकिन इलेक्ट्रोहोम्योपैथी इस चीज़ को नहीं मानता। इलेक्ट्रोहोम्योपैथी इस चीज़ को नहीं मानता दोस्तों, क्योंकि ऑडिटरी डिफेक्ट दो प्रकार का होता है, कंडक्शन डिफनेस और नर्व डिफनेस। याद रखना, कंडक्शन डिफनेस मतलब कोई एनाटॉमिकल फिजियोलॉजिकल बैकग्राउंड में बाहर से आने वाला जो कंडक्शन हो रहा है वो आ ही नहीं रहा, ठीक है। और दूसरा हो रहा है कंडक्शन का जब रिसेप्ट कर लिया जाता है, रिसेप्ट करके जो सेंसर होता है नर्व के लेवल पर सेंसरी और मोटर वो सप्लाई नहीं हो रहा, यानी सेंसेशन सेरिब्रल कॉर्टेक्स पे नहीं जा रहा और वहाँ से मोटर रिस्पॉन्स नहीं हो रहा, इनमें डिफेक्ट है, यानी नर्व डिफनेस। इसलिए मैंने कहा आपको कि जब आप प्रोटोकॉल सिलेक्ट करो तो एस थ्री के साथ सी फाइव कर लो, और जब आप यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हो सी थ्री तो उसके साथ एस फाइव सिलेक्ट कर लो। ये दोनों प्रोटोकॉल जिस प्रकार से स्किन में नर्व के लेवल पर काम करता है, आपको यहाँ भी ईयर के लेवल पर इस पूरी डिफनेस की प्रोसेस यानी कंडक्शन डिफनेस और नर्वाइन डिफनेस, इन दोनों प्रकार जो ऑडिटरी डिफेक्ट के लेवल पर है उनको ठीक करने में मदद करता है। आप अगर प्रोटोकॉल डिसाइड करना चाहते हो तो सबसे पहले कंडक्शन डिफेक्ट के लेवल पर आ जाओ। आप जो कंडक्शन डिफनेस की बात करते हो तो कंडक्शन डिफनेस एक प्रकार का डिफनेस है दोस्तों, जो कि एक्सटर्नल ईयर और मिडिल ईयर में साउंड वेव की ट्रांसमिशन में इंपेयरमेंट के कारण उत्पन्न होता है। मेनली इसी चीज को समझना है आपको, यानी यहाँ पर जो एक्सटर्नल ईयर होता है, बाहरी ईयर और मिडिल ईयर, इनर ईयर का तो नर्वाइन हो गया, ठीक है, ये क्लियर हो गया। एक्सटर्नल ईयर और मिडिल ईयर में कोई कंडक्शन डिफ्लेक्टेड हो रहा है, यानी जितने भी साउंड वेव्स आ रही है उसका ट्रांसमिशन ही नहीं हो पा रहा, ठीक है, कहीं अड़ गया, वैक्स अड़ गया, कहीं पर कुछ पस पड़ा हुआ है, ओटूरिया का सेंसेशन हो रहा है, ठीक है, कोई भी कारण हो, यहाँ पर ईयर घुमा हुआ है, उसकी वॉल घूम गई है, ठीक है, तो ऐसे कोई भी कारण होते हैं जो पर्टिकुलरली दोस्तों कंडक्शन डिफनेस को कॉज करते हैं। जब आप कॉजेस फॉर कंडक्शन डिफनेस देखते हो तो आपको याद रखना है दोस्तों, एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटर्स का ऑब्स्ट्रक्शन होना, याद रख लेना, एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटर्स का ऑब्स्ट्रक्शन होना, ड्राई वैक्स होना, बहुत ज्यादा सूखा सूखा वैक्स हो, या फॉरेन बॉडीज के कारण। बहुत बार क्या होता है, कीड़े चले गए, किसी दूसरे प्रकार का कोई कॉटन चला गया, आपने कॉटन रख लिया, तो उसके कारण दोस्तों कंडक्शन डिफनेस का कॉजिंग वहाँ पर आपको देखने को मिलता है। कई बार क्या होता है, पेशेंट को कोल्ड होता है, आपको मैं डायग्नोसिस भी बताते जा रहा हूं दोस्तों, याद रख लेना। कई बार पेशेंट को देखते हो दोस्तों, वहाँ पर रिपीटेड मिडिल ईयर इंफेक्शन होती है, तो डायरेक्टली भी हो सकती है, सर्दी के कारण भी इंटरनल वे में होती है दोस्तों। तो रिपीटेड मिडिल ईयर इंफेक्शन के कारण टिम्पेनिक मेम्ब्रेन ठीक हो जाती है, थिकनेस हो जाती है वहाँ पर। भाई किसी भी पार्ट में जब फाइब्रोसिस डेवलप होता है, लॉस ऑफ़ फ़ंक्शन होता है, तो क्या देखते हो आप? ऑफकोर्स हमें थिकनेस नज़र आती है दोस्तों। तो यहाँ पर टिम्पेनिक मेम्ब्रेन की भी थिकनेस आपको देखने को मिलती है। टिम्पेनिक मेम्ब्रेन की जो परफोरेशन हो जाए, आप कई बार देखते हो वहाँ पर आपके टिम्पेनिक मेम्ब्रेन में छेद हो जाता है, ठीक है। टिम्पेनिक मेम्ब्रेन का परफोरेशन जो कि आइदर साइड पर प्रेशर की इनइक्वलिटी के कारण होता है, यानी दूसरे साइड में जो प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया, इस साइड प्रेशर है कम हो गया, तो ज़्यादा से कम की तरफ़ प्रेशर में वहाँ पर दोस्तों पोर हो जाता है, छेद हो जाता है, परफोरेशन हो जाता है। ऐसा का ऐसा परफोरेशन ऑफ़ इंटेस्टाइन आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, ठीक है। और जब कभी भी इस प्रकार के टिम्पेनिक मेम्ब्रेन के परफोरेशन की बात करोगे, P2 N1 is the major medicine in negative to cure this type of perforation. इसलिए तो हम कहते हैं Gangrenal Forte D9 is a specific protocol for this type of perforation of ear. Tympanic membrane के परफोरेशन में बहुत ब्रिलियंट काम करता है। यदि आप C5 और G का 10,000 के तीन तीन डोज दे दो, C5 10,000 और G का 10,000 का तीन तीन डोज दे दो, तीन दिन तक लगातार मॉर्निंग में C5, तीन दिन तक लगातार G, आपको मैं बता रहा हूं, आप दूसरे महीने एक ईएनटी डॉक्टर से चेक करा लो, यानी आप ट्रीटमेंट करने के पहले चेक कराओ और एक महीने बाद चेक कराओ, डिफरेंस आपको देखने को मिल जाएगा। चैलेंज करता हूं मैं दोस्तों, याद रखना, क्योंकि ये इंटेंसिटी के ऊपर डिपेंड करता है, उसकी इनइक्वलिटी के ऊपर डिपेंड करता है, और हम उस इक्वलिटी को बैलेंस कर रहे हैं। Because nervine autonomic nervous system के माध्यम से, सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक मैकेनिज्म के माध्यम से, नर्व फाइबर के बैलेंस के माध्यम से वहाँ पर हम ये सारी प्रोसेस को कंट्रोल कर रहे हैं दोस्तों। ओटाइटिस मीडिया, आप देखो ओटाइटिस मीडिया होता है इन्फ्लामेशन ऑफ़ मिडिल ईयर, ठीक है, सबसे ज्यादा डेंजरस ईयर पेन के रूप में सामने आता है। और जब ओटाइटिस मीडिया होता है ना, हिंदुस्तान में जितने ईएनटी डॉक्टर होते हैं उनका कहना है कि सर्दी के कारण बार बार किसी चीज माचिस की तीली लेकर कान में उंगली कर रहे हैं। आप देखो मोटरसाइकिल की जो चाबी है उस चाबी को वो कान में डाल रहे हैं और लगातार उसे, मतलब इन्फेक्शन को पैदा करना हमारे हाथ में है, हम लोग करते आ रहे हैं, हम नहीं सुधरेंगे, ठीक है, हम करते आ रहे हैं। और फिर बाद में कहते हैं कि यार साहब मुझे कोल्ड हो गया, मुझे तो फलाना, स्क्रेच तो आपने पैदा करा। आपका पूरा मिडिल ईयर बहुत सॉफ्ट होता है दोस्तों, बहुत सॉफ्टनेस होती है, सेरुमिनस ग्लैंड्स वहाँ पर सिक्रेशन क्रिएट करती है। अब ऐसे में अगर आपने कोई कड़क चीज वहाँ पर घुमा दी तो स्क्रेच लगेगा। अब आप हाथ में देखते हो स्टेफाइलोकोकस इन्फेक्शन, सेल्यूलाइटिस कितनी जल्दी डेवलप हो जाता है, पस पॉइंट कितनी जल्दी डेवलप होता है। अगर ईयर में इसी प्रकार से इन्फेक्शन हो गया तो क्या होगा, ऑटोमेटिक आप देखते हो बहुत इजी इन्फेक्शन हो जाती है। इसीलिए ओटाइटिस मीडिया बहुत ब्रिलियंटली वहाँ पर डेवलप हो जाएगी। ब्रिलियंटली मतलब कोई खुशी की बात नहीं है, लेकिन बहुत डेंजरस होती है दोस्तों। और मेरे एरिया में हर तीसरा से चौथा पेशेंट जो कोल्ड से प्रभावित है, ओटो मतलब ओटाइटिस मीडिया से प्रभावित देखने को मिलता ही मिलता है दोस्तों, हंड्रेड परसेंट। जब सब जगह थक जाता है यार, मैं सात आठ बार एनटी के पास चला गया फिर भी मुझे रिकरेंट हो रहा है यार, दो तीन साल हो गए, उसको यही कहता हूँ तीन महीने मुझे दे दे, बोले दिए यार इतने साल करा दिए, तीन महीने बाद आके बोलता हूँ मैं बंद कर दे और जा, ये ये तेरे को मैं आ, मतलब सी फाइव और जी का मैं प्लग दे रहा हूँ, आर एस में बना के डी वन से पांच पांच ड्रॉप डाल के अच्छे से हिला के दे देता हूँ, डेली नाइट में जाकर लगा लेना, ठीक है। उसके बाद में एक महीने बाद वो आता है, आपको जरूरत नहीं है, जरूरत साल डेढ़ साल दो साल चार साल पांच साल सौ पचास पेशेंट हमारे पास भेज देता है, ठीक है। ये हमारे गट्स है। आपको याद हो जब आप लोगों की क्लास शुरू हुई थी, मलिका मैम, विनोद सर, आप लोगों को याद होगा मैंने कहा था एक पेशेंट ठीक करो दस मिलेंगे। राजा बाबू सर ने उस चीज को प्रूव किया है, यश सर ने, गौरव सर ने, इन्होंने प्रूव किया है कि हाँ सर आप सही कहते थे, एक पेशेंट ठीक करो दस मिलेंगे, ठीक है। हमारे जुगराज सर भी इसी पे शामिल है, आप देखो ब्रिलियंट रिजल्ट मिलता है, ठीक है। ओटोस्क्लेरोसिस पे आ जाओ भाई। ओटोस्क्लेरोसिस क्या है? Fixation of foot plate of stapes against oval window, यानी वहां पर हार्डनेस आ गई और हार्डनेस होकर मसल्स के जो पर्टिकुलर स्टेप्स, छोटी सी जो बोन होती है उसकी जो फुट प्लेट होती है ओवल विंडो के लेवल पर दोस्तों फिक्स हो गई, उसको बोलते हैं ओटोस्क्लेरोसिस। क्या करोगे? ठीक है, ड्यू टू एंकिलोसिस, जो एंकिलोसिस होती है उसके कारण ये प्रोसेस होती है, ठीक है। जब यहां पर दोस्तों एंकिलोसिस का मतलब होता है abnormal immobility and consolidation of a joint, यानी कोई जॉइंट वहां पर ऐसा फिक्स हो गया कि उसकी मोबिलिटी प्रभावित हो गई। भाई स्टेप्स क्या करता था, इस प्रकार से सेंसेशन प्रदान करता था, जिसके कारण वहां पर वेव्स जनरेट होती थी, किसमें? फ्लूइड में, ठीक है। और वहां पर वो फिक्स हो गया तो ओटोस्क्लेरोसिस में वेव जनरेट होगी क्या? ऑफ कोर्स नहीं होगी, ठीक है। तो आपको प्रोटोकॉल क्या देना है, बोन्स के लेवल पर, सी फोर के लेवल पर, करेक्ट। यहां पर organo booster C four master remedy बन जाएगा दोस्तों, याद रख लेना इस बात को। ये वो चीजें हैं जो टेबल प्रैक्टिस में आपको प्रूफ करना है और आप रिजल्ट अगर लेंगे तो डेफिनेटली आपका सबसे बेस्ट अप्रोच आएगा, आपकी लाइफ का सबसे बेस्ट फीडबैक आपको नजर आएगा, because it is incurable in modern science, ठीक है। ये मॉडर्न साइंस में इनक्यूरेबल है, वो लोग सीधे कहते हैं सर्जरी कराओ, सर्जरी के बाद गारंटी नहीं, ठीक है, सीधे बोलते हैं। इसलिए मैं आपको समझा रहा हूं कि आपको ये टेंशन लेने का नहीं, ठीक है। जब आप नर्व डिफनेस के लेवल पर आते हो तो नर्व डिफनेस वो डिफनेस होती है दोस्तों जो कोक्लिया में, याद रख लेना, कोक्लिया में जो ऑर्गन आप कोटाई के लेवल पर बात कर रहे हैं हम, कोक्लिया में स्ट्रक्चर के डैमेज के द्वारा काज हो रहा है, यानी किसी भी कारण से हेयर सेल्स के लेवल पर, ऑर्गन ऑफ कोटाई के लेवल पर, बेसिलर मेम्ब्रेन के लेवल पर, कॉक्लियर डक्ट के लेवल पर या ऑडिटरी पाथवे में किसी भी प्रकार का लीजन होता है, वो नर्व डिफनेस को कॉज करता है। अब आप मुझे बताइए, मैंने अभी आपको कहा, उदाहरण के साथ कहा और प्रूफ के साथ बोल रहा हूं कि C five negative, G negative, मुझे बता दो इनमें से कोई भी चीज ऐसी हो जो सी फाइव जी के लेवल पर नहीं आती हो, बता दो आप मुझे, ठीक है।
ये सभी के सभी डिसीजेस या लीजन इन सभी पार्ट का सी फाइव जी के श्रेणी में आता है, इसलिए टिनिटस भी इसी लेवल पर ठीक हो जाता है। जब ब्लड सर्कुलेशन का कंजेशन होता है, वो भी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है, क्योंकि हम लोग कॉज के ऊपर बात करते हैं, ठीक है। फिर बताता हूं, अगर आप नर्व डिफनेस के कॉजेस पे जाते हो तो याद रखिएगा कई बार, ठीक है, आप पुराने डॉक्टर अगर आप देख रहे हो या जिन लोगों ने एलोपैथ प्रैक्टिस किया है, हमारे ग्रुप में काफी डॉक्टर हैं, जिन लोगों ने या आपने आपने भी कभी नाम नहीं सुना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। मैं आपको दो मेडिसिन का नाम बता रहा हूं, जेंटामाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, ठीक है। कितने लोग यूज करते हो जेंटामाइसिन एंड स्ट्रेप्टोमाइसिन, ठीक है। ये पुराने समय के डॉक्टरों के दो इंजेक्शन हुआ करते थे, जो भी पेशेंट आया दे उठा के डेक्सामेथासोन के साथ मिला के लगाते थे कि नहीं लगाते थे, ठीक है। आज भी लगा रहे हैं, ठीक है, लेकिन उन्हें नहीं मालूम है ये ऐसी एंटीबायोटिक्स है, जितनी भी एंटीबायोटिक्स आप हायर स्पीसीज में जा रहे हो, जितने भी हायर जनरेशन के एंटीबायोटिक यूज कर रहे हो, आपको पता है हेयर सेल का डिजनरेशन करा रहे हो आप, ठीक है। हेयर सेल्स डायरेक्टली डिजनरेट हो रही है बिकॉज ऑफ दीज एंटीबायोटिक्स. ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का एक पूरा लिटरेचर है मेरे पास, जिसमें ये कहा गया है कि हिंदुस्तान में अगर किसी को सर्दी होती है उसे एंटीबायोटिक की जरूरत नहीं है, लेकिन पहले ही एंटीबायोटिक लेता है वो, ठीक है, पहले ही ले लेता है। और यही कारण है इम्यूनिटी लो होती जा रही है। और जितनी भी मेजर डिसीजेज है, या तो पेशेंट खुद अपनी गलती से ले रहा है, मेडिकल पे चले जाता है, मेडिकल वाले से डायरेक्ट एंटीबायोटिक ले लेता है। Seven to eight days, ten days, fifteen days antibiotic खाना है, तीन दिन खाता है और बंद कर देता है। ये नहीं अधूरा ट्रीटमेंट ले रहा है, ले रहा है चलो ठीक है, अधूरा ट्रीटमेंट ले रहा है, बार बार ले रहा है, आगे जाकर वो तीन दिन लेने वाली दो बार तीन बार के बाद में उसका रेजिस्टेंट हो गया। और यही कारण है आज के समय में जितनी भी डिसीजेस है मॉडर्न साइंस से रिकवर नहीं हो रही दोस्तों, ठीक है, बिल्कुल रिकवर नहीं हो रही। और यही कारण है इलेक्ट्रोहोम्योपैथ बहुत बड़ा साइंस है, आप इसको पकड़ के बैठ जाओ, ठीक है, केवल रिजल्ट देना चालू करो आप। सोलह महीने हम लोग इसीलिए क्लास कहते हैं, आज आप लोगों में से कई लीजेंड बन के निकले हो। मैंने कहा था आपको याद हो कि प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल मत खेलो, सोलह महीने के बाद खेलना। आप लोगों ने उस चीज को पूरा प्राप्त कर लिया दोस्तों। और मेरा दावा है आपके एरिया में आपसे बड़ा अगर कोई डॉक्टर बन गया तो मेरा पढ़ाना फिजूल है, लेकिन अगर आप बनेंगे तो आपसे ज्यादा खुशी मुझे होगी, क्योंकि हमारी फैमिली का मेंबर सबसे आगे। मुझे आज शैलेंद्र सर का इतनी खुशी हुई रही है, मेरे माँ बाप के साथ सेलिब्रेट किया दोस्तों मैंने, आप बिलीव नहीं करोगे, मैं कभी कॉफी नहीं पीता। मेरे बच्चे को मेरे माँ बाप ने कहा कि बेटा आज तेरे हाथ की कॉफी पियेंगे, चल बना, और उसने कल हमें नाइट को कॉफी बना के पिलाया। हमने सेलिब्रेट किया दोस्तों इस चीज को, ठीक है। ये बहुत ब्रिलियंट चीजें होती है, हम लोगों को खुशी मिलती है। हमें हमारे फैमिली मेंबर पर नाज होना चाहिए कि देखो यार वो बंदे ने इतना काम किया, ठीक है। हम लोग जब डिस्कस करते हैं, मलिका मैम है, सुमेश सर है, मैं वर्मा सर है, हम अप्रिशिएट करते हैं इस बात को कि देखो यार अपना मेंबर कितना आगे निकल गया। बहुत बहुत खुशी की बात है दोस्तों। यही चीज आपको पता होना चाहिए। जब आप लॉइड नॉइस के लेवल पर आते हो तो लॉइड, अगर मान लो आपको बार बार आपके पड़ोस में म्यूजिक सिस्टम है और वो रोजाना बहुत ज्यादा आपको साउंड में गाने सुनता है, ठीक है, लाउड नॉइस के प्रोलॉन्ग एक्सपोजर के द्वारा कॉक्लिया का डैमेज हो जाता है, कॉक्लिया अपने जगह से इम्बैलेंस हो जाता है, और जब कॉक्लिया का डैमेज हो गया मतलब क्या हो गया, स्ट्रक्चरल डैमेज, ठीक है। अब स्ट्रक्चरल डैमेज हो गया तो पहले फंक्शन गया फिर स्ट्रक्चर गया, तभी तो पैथोलॉजी निकल के आ रही, ठीक है। इसीलिए याद रखना, कई बार क्या होता है, एट, एट्थ क्रेनियल नर्व जो होती है वहां पर अगर किसी प्रकार का मान लो ट्यूमर डेवलप हो गया, वो एट्थ क्रेनियल नर्व के ब्रांचेस को प्रभावित कर रहा, प्रेशर इफेक्ट दे रहा, वो भी डायरेक्टली नर्व डीफनेस को कॉज करता है, ठीक है। इसलिए वहां पर आपको प्रोटोकॉल इसी प्रकार से सेट करना है, मुझे क्या देना है। अभी मेरे पास नेजल पॉलिप का पेशेंट आया, मैंने P two C five F one G दे दिया। अब आप देखो पी टू दे दिया मैंने, C five F one G, दिमाग मेरा पता नहीं कहाँ चला था, लेकिन आपको <laughs> बिलीव नहीं होगा 90% रिजल्ट विद इन 15 डेज में दो नेजल पोलिप गायब हो गए, ठीक है। तीन थे, जो मेजर था बड़ा जो बाहर आ रहा था वो रिड्यूस हो गया, लेकिन जो तो छोटे छोटे उसके साथ में भाई बहन थे वो गायब हो गए। पेशेंट बहुत खुश है, बोले बिना सर्जरी के मैं ठीक हो गया। तो कभी कभी दिमाग सोचने में मजबूर करता है, मैंने ऐसा क्या कर दिया, क्या मेडिसिन दिया। स्मेल में हमेशा मैं पी वन देता हूं, आज मैंने पी टू कैसे दे दिया, ठीक है। कभी कभी दिमाग चलता है और जब हम उपयोग करते हैं बहुत ब्रिलियंट रिजल्ट मिलता है, इसीलिए मैंने आपको बताया दोस्तों, ठीक है। अब बात करते हैं जो चीज आप लोगों ने कहा था मुझे कि हियरिंग के बारे में टेस्ट का बताइएगा सर, ठीक है। मैं बताता हूं आपको दोस्तों, हियरिंग के लिए ईएनटी जो टेस्ट परफॉर्म करता है वो बहुत सारी टेस्ट होती है, लेकिन उसमें कुछ सिलेक्टेड होती है जो लोकल से लगाकर जनरल सभी लोग यूज करते हैं। सेंसेशन ऑफ हियरिंग के असेसमेंट के लिए डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के टेस्ट होती है, कुछ सिंपल टेस्ट होती है जो बेड साइड टेस्ट कहते हैं दोस्तों, ठीक है। यूजुअली हमेशा कैरिड होती है दोस्तों, यानी before doing routine conventional hearing test, अगर कोई मेजर टेस्ट करना उसके पहले बेड साइड टेस्ट होती है जो लोकली कोई भी ईएनटी डॉक्टर कभी भी चलते फिरते अगर कोई पेशेंट आता है परफॉर्म कर लेता है दोस्तों। बेड साइड टेस्ट क्या होती है दोस्तों? Bed side test simple test होती है दोस्तों, जो कि यूजफुल होती है और देखा जाता है दोस्तों कि हियरिंग नॉर्मल है या कम है, ठीक है। ये जो बेड साइड टेस्ट होती है दो प्रकार की होती है। पहली होती है विस्परिंग टेस्ट, ठीक है, जो विस्पर पहनती है ना लेडीज है, उसी के नाम पर विस्परिंग टेस्ट, ठीक है। और दूसरी होती है टिंकलिंग ऑफ वॉच, ठीक है, टिकलिंग ऑफ वॉच टेस्ट।
ठीक है? टिकलिंग ऑफ़ वॉच टेस्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है दोस्तों। इसीलिए whispering test, tickling of watch test, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंटली होती है और आपको मैं दोनों का सेंसेशन आपको बता रहा हूँ। एग्जामिनर क्या करता है, लगभग साठ सेंटीमीटर दूर उस व्यक्ति से खड़ा हो जाता है, यानी पेशेंट को ऐसा खड़ा कर दिया, उसका कान अपने साइड कर लिया और वहाँ पर साठ सेंटीमीटर दूर खड़ा हो गया और अपनी साइड से और कुछ वर्ड को वहाँ पर विस्पर करता है। विस्पर का मतलब होता है फुसफुसाना, ठीक है, फुसफुसा रहा, धीरे धीरे से बोल रहा है, ठीक है। हम क्या करते हैं, एक दूसरे से काना फुसी करते हैं, ठीक है, काना फुसी करते हैं और देखो ऐसा था वैसा होगा, हम बोलते हैं ना कान में एक दूसरे के, तीसरे को नहीं सुनाई दे। उसी प्रकार से साठ सेंटीमीटर दूर खड़ा होकर वो फुसफुसाता है और उससे कहता है सब्जेक्ट से, इस विस्पर को हियर करने में अगर वो एबल नहीं होता है तो हियरिंग डेफिशिएट को सस्पेक्टेड किया जाता है कि वो व्यक्ति हियरिंग डेफिशिएट से ग्रसित है, यानी उसको डेफिनेटली हियरिंग की प्रॉब्लम है। इसको कहते हैं विस्पर्स टेस्ट, ठीक है। आप इजीली वहाँ पर कर सकते हो, साठ सेंटीमीटर दूर उसको खड़ा कर दो और धीरे धीरे बोलने की कोशिश करो आप, ठीक है। उस पेशेंट के जिस ईयर में डिफेक्ट होगा वो तुरंत बता देगा, यानी राइट साइड में पहले करो फिर लेफ्ट में करो, ठीक है। यही कारण है दोस्तों, बहुत सारी चीजें हैं जो टेबल प्रैक्टिस में आपको सिखाने को मिलती है दोस्तों। दूसरी बात, जब टिकलिंग ऑफ वॉच टेस्ट, यानी एक घड़ी है, घड़ी के सामने खड़े कर दो और वो जो सेकंड वाला जो वहाँ पर कांटा चलता है ना दोस्तों, यानी वृष्ट वॉच, या फिर आप सीधा वृष्ट वॉच ले लो, वृष्ट वॉच जिसमें टिकलिंग साउंड होता है, उस सब्जेक्ट को ईयर के निकट रख दो, आप उसके कान के पास रख दो, और वो सब्जेक्ट जो हियरिंग डिफेक्ट से सफर कर रहा है उसे वॉच के टिकलिंग साउंड को भी हियर करने में डिफिकल्टी होगी, ठीक है। यानी कान के पास आप उसको रख दो, उसको पूछो कुछ आवाज आ रही है, ठीक है, वो बोलेगा नहीं साहब कोई आवाज नहीं आ रही। लेकिन जिसको थोड़ा थोड़ा भी सुनाई देगा तो वो धीरे से आपको बोल देगा हाँ सर कुछ साउंड मुझे सुनाई दे रहा, टिक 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 का, ठीक है। वो साउंड आपको अगर वो बोलता है तो है डिफेक्ट लेकिन कम है, ठीक है। आप वहाँ पर इस प्रकार से इस टेस्ट को परफॉर्म कर सकते हो। लेकिन हियरिंग की रूटीन के जो मेन तीन टेस्ट होती है उसको रूटीन टेस्ट के नाम से जाना जाता है। एक होती है रिन्नी टेस्ट, एक होती है वेबर टेस्ट और एक होता है ऑडियोमेट्री, ठीक है। ये तीन टेस्ट डेफिनेटली हर ईएनटी डॉक्टर जो एक स्पेशलिस्ट होता है अपने लेवल पर, वो तीन ये मेजर टेस्ट अपनाता है दोस्तों, क्योंकि पहली दो टेस्ट हाई फ्रिक्वेंसी के साथ टर्निंग फोर के यूजिंग के द्वारा डन होती है, यानी यहाँ पर हाई फ्रीक्वेंसी का साउंड उसको सुनाया जाता है जिसमें एक टर्निंग फोर्क होता है, उस टर्निंग फोर्क के यूजिंग के द्वारा पर्टिकुलर रीन टेस्ट और वेबर टेस्ट परफॉर्म किया जाता है, और जो ऑडियोमेट्री होता है वो बिल्कुल अलग होता है दोस्तों।
मोस्टली ज्यादातर केसेस में दोस्तों टर्निंग फोर्क 512 साइकिल पर सेकंड के साथ यूज किया जाता है। यानी वहां पर जो टर्निंग फोर्क जो उस पर जनरेट करता है 512 यूनिट पर सेकंड वहां पर दोस्तों उसके साउंड के वेव को एक्सपोज किया जाता है। यानी टर्निंग फोर्क टेस्ट के द्वारा केवल ऑडिटरी डिफेक्ट के नेचर को डिटर्मिनेशन करते हैं। यानी ऑडिटरी नर्व का जो नेचर है वो क्या है, ऑडिटरी के द्वारा या ऑडियोमेट्री के द्वारा दोनों नेचर यानी ऑडिटरी डिफेक्ट की सेंसिटिविटी को भी डिटर्मिनेशन करने में मदद मिलती है। इसलिए ऑडियोमेट्री बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन दोस्तों जब आप इन तीनों टेस्ट के बारे में विजिबिलिटी करते हो तो आपको बहुत सारी चीज क्लियर हो जाती है, ठीक है, बहुत सारी चीजें परफॉर्म कर सकते हो। जब रीन टेस्ट की जाती है तो क्या किया जाता है, रीन टेस्ट में वाइब्रेटिंग टर्निंग फोर्क का बेस मैस्टॉइड प्रोसेस पर प्लेस रहता है। यहां पर जो मैस्टॉइड प्रोसेस होती है, जहां पर आप देखते हो ना मम्स डेवलप होता है, उस एरिया में मैस्टॉइड प्रोसेस पर प्लेस्ड होता है जब तक कि सब्जेक्ट वाइब्रेशन को फील नहीं करता, ठीक है। जब तक वहां पर प्लेस रखते हैं जब तक वहां पर वाइब्रेशन उसको फील नहीं होता और साउंड को हियर नहीं कर पाता, ठीक है, तब तक जब सब्जेक्ट साउंड को हियर नहीं कर पाता है टर्निंग फोर्क एयर में हेल्ड करता है दोस्तों, और सेम साइड के ईयर में फ्रंट में वहां पर हेल्ड करता है, पहले बैक साइड में फिर फ्रंट साइड में, दोनों एरिया में उसको रखकर उसका पूरा ऑब्जर्वेशन किया जाता है कि साउंड वेव कितना बन रहा है। नॉर्मल पर्सन में जब एयर में वाइब्रेशन को आप देखते हो ना, अगर वहां पर एयर में रखकर उसको वाइब्रेट किया जाएगा तो तुरंत वहां पर हियर करता है, उसको आवाज आती है कि यार कुछ चीजों की आवाज यहाँ पर सुनाई दे रही है। प्राय बोन कंडक्शन सीजेस के बाद में ये नॉर्मल कंडीशन डेवलप होती। क्यों? क्योंकि वहां पर नॉर्मल कंडीशन में ऑसाइकल्स के via air conduction bone conduction की तुलना में बेटर होता है दोस्तों, याद रखना, क्योंकि मूवमेंट हो रहा है, अंदर मूवमेंट हो रहा है और उसी के कारण वाइब्रेशन वहां पर सुनाई देता है दोस्तों। किंतु जब कंडक्शन डिफनेस होती है, यानी यहां से अंदर एक्सटर्नल और मिडिल लेयर के ईयर के लेवल पर, जब कंडक्शन डिफनेस में एयर में वाइब्रेशन हियर नहीं हो पाता दोस्तों, तो बोन के कंडक्शन के सीजेशन के बाद में ये कंडीशन डेवलप होती है। इसीलिए डिफनेस में बोन कंडक्शन एयर कंडक्शन से बेटर होता है, ठीक है, याद रख लेना इस बात को। जब कंडक्शन डिफनेस होती है उसमें बोन कंडक्शन एयर कंडक्शन से बेटर होता है, इसीलिए नर्व डिफनेस में दोनों एयर कंडीशन और बोन कंडक्शन बहुत ही डिफनेस हो जाते हैं, बहुत ही डिस्ट्रक्टिव हो जाते हैं, बहुत ही लास्ट हो जाता है। इसीलिए जब यहाँ पर इन दोनों चीज को अकॉर्डिंग कंडीशन ऑब्जर्व किया जाता है, दोनों कंडीशन में डिफरेंसेस आते हैं और वो दोनों डिफरेंसेस हम लोग विजिबल करते हैं और डायग्नोस करते हैं कि नहीं साहब इसको प्रॉब्लम कंडक्शन के लेवल पर है या नर्वाइन के लेवल पर है, और दोनों को ऑब्जर्व करके हम बता देते हैं कि हाँ भाई राइन टेस्ट में ये देखने को मिल रहा है दोस्तों। दूसरी बात, जब वेबर टेस्ट की जाती है तो वाइब्रेटिंग टर्निंग फोर्क का बेस स्कल के वर्टेक्स पर वहां पर प्लेस्ड होता है, स्कल के वर्टेक्स रीजन पर प्लेस करते हैं या फोरहेड के मिडिल पर, ये जो फोरहेड होता है इसके मिडिल सेक्शन पर उसको प्लेस कर दिया जाता है दोस्तों।
नॉर्मल पर्सन दोनों साइड पर साउंड को इक्वली हियर करता है, ठीक है। यहाँ बीच में रखा तो दोनों साइड के ईयर में उसको साउंड सुनाई देता है। लेकिन दोस्तों यूनिलेटरल कंडक्शन डिफनेस में, यानी एक कान में अगर आपको सुनाई नहीं देता, साउंड डिक्रीज ईयर में लाउडर हार्ड होता है दोस्तों, याद रखना। जो साउंड होगा, जो डिक्रीज ईयर होगा, जो डिसीज्ड ईयर मतलब जो जो कान में डिफेक्ट है, उस डिसीज ईयर में लाउडर भारीपन के साथ में सुनाई देता है। और जो अनअफेक्टेड ईयर में वहां पर एनवायरमेंटल नॉइज का बहुत ही मास्किंग इफेक्ट होता है। बिल्कुल जैसे आप नॉर्मल में मैं बोल रहा हूं, आप सुन रहे हो, इस प्रकार का इफेक्ट आपको सुनाई देता है। इसीलिए याद रखिएगा, बोन कंडक्शन के थ्रू साउंड हियर नहीं होता है यहाँ पर, याद रख लेना। इसीलिए अफेक्टेड साइड पर एज क्लियर एज नहीं सुनाई देगा, ठीक है, बोन कंडक्शन नहीं होता, इसलिए अफेक्टेड साइड पर एज क्लियर एज सुनाई नहीं देता। अफेक्टेड साइड में साउंड लाउडर होता है, भारी होता है, जो इन्वायरमेंटल नॉइज के मार्किंग इफेक्ट के एब्सेंस के कारण होता है। यानी यहाँ पर जब आप बारीक आवाज डालोगे तो सुनाई दे जाएगा, लेकिन भारी आवाज सुनाई दोगे वहां पर आपको सुनाई नहीं देगा। यानी यूनिलेटरल नर्व डिफनेस के दौरान साउंड नॉर्मल ईयर में बहुत ही ज्यादा बाउडर, मतलब अगर आपको समझ में आ रहा तो बहुत ज्यादा लाउडर वहां पर सुनाई देता है। आपको ऐसा लगता है पेशेंट को जब आप बोलते हो तो कई बार ऐसा लगता है आप जोर से बोल रहे हो, ऐसा पेशेंट को लग रहा। पेशेंट बोलता है अरे जोर से क्यों बोल रहा है, क्या मैं बहरा हूं क्या, बोलते हैं ना, आपको याद होगा। यानी कई बार होता है इस आपको ऐसा पता है कि इस कान से उसको सुनाई नहीं देता, लेकिन वो इस तरह पे और आप चिल्ला रहे हो, वो चिल्ला रहे हो तो वो कहता है क्या मेरे को सुनाई नहीं देगा, मैं बहरा हूं क्या, ठीक है, आपको जवाब देगा वो, क्योंकि उसका ये कान से डिफनेस है, ये कान से नहीं है, याद रख लेना। तो जिस तरह के कान के लेवल पर जाओगे जहां पर इस प्रकार की प्रॉब्लम हो रही है, वो लाउडर साउंड होता है, भारी, ऐसा लगता कुछ आ आवाज आ रही, लेकिन वो समझता नहीं कि क्या आवाज आ रही। ये आपको याद रखना है दोस्तों। ये यूनिलेटरल नर्व डिफनेस के दौरान साउंड नॉर्मल ईयर में बहुत लाउडर हियर्ड होता है, जो नॉर्मल होगा ना वहां भारीपन सुनाई देगा। इसलिए याद रखना सबसे बेस्ट टेस्ट ऑडियोमेट्री। ऑडियोमेट्री एक टेक्निक होती है दोस्तों जो ऑडिटरी डिफेक्ट की सीविरिटी और नेचर को डिटर्मिनेशन करने में सबसे बड़ा जो मॉडर्न साइंस का बहुत बड़ा इक्विपमेंट होता है, उसके द्वारा एक ईएनटी डॉक्टर बहुत इजीली डायग्नोस करता है। एक इंस्ट्रूमेंट जिसको ऑडियोमीटर कहते हैं दोस्तों, उसका उपयोग किया जाता है। यह इंस्ट्रूमेंट एक इलेक्ट्रॉनिक फंक्शंस के ऊपर, एक इलेक्ट्रॉनिक जनरेशन या जनरेटर या ऑसिलेटर के ऊपर दोस्तों डिपेंड करता है। यानी एक ईयर फोन से कनेक्टेड होता है, एक कान को फोन से कनेक्टेड कर लिया जाता है। ये इंस्ट्रूमेंट कैपेबल होता है दोस्तों डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज की साउंड वेव को जनरेट करने के लिए।
ठीक है? और वहाँ पर लोवेस्ट से हाईएस्ट तक मतलब पहले कम से शुरू किया गया धीरे धीरे उसके फ्रीक्वेंसी बढ़ाते गए और जब पेशेंट को सुनाई देने लगा या बिल्कुल उस फ्रीक्वेंसी के लेवल पर भी जो एक वहाँ पर एक फिक्स होता है आइडिया कि इससे ज़्यादा उसको नहीं देना, वहाँ तक भी नहीं सुनाई देता, आप मान लीजिएगा कि ये डिफेक्ट डेवलप हुआ। अर्थात इंटेंसिटी लाउडनेस या उसके वॉल्यूम जो साउंड का होता है उस पर उसकी फ्रीक्वेंसी के नॉर्मल पर्सन में प्रीवियस स्टडीज़ के बेसिस के आधार पर एडजस्ट किया जाता है कि ये परिधि आखिरी है, इससे ज़्यादा किसी को नहीं देना। अगर देंगे तो नहीं बहरा होगा तो भी बहरा हो जाएगा, ठीक है? इसीलिए दोस्तों इंस्ट्रूमेंट के कैलिब्रेटिंग के पहले मिनिमम थ्रेशोल्ड वॉल्यूम को या इंटेंसिटी को लाउडनेस साउंड के प्रत्येक वहाँ पर फ्रीक्वेंसी नॉर्मल पर्सन के द्वारा जो हियर्ड होती है, उसको डिटर्मिनेशन करके उस पॉइंट पर फिक्स कर दिया जाता है। और जब मिनिमम इंटेंसिटी जो इंस्ट्रूमेंट में सेट होती है, ठीक है, उसको ज़ीरो से लगाकर वहाँ तक भेजा जाता है। आप पेशेंट के टेस्टिंग के दौरान लाउडनेस को ज़ीरो लेवल से धीरे धीरे इंक्रीज करते हैं और साउंड की इंटेंसिटी को डेसिबल में, डीबी में एक्सप्रेस करते हैं दोस्तों, और धीरे धीरे डेसिबल को वहाँ पर बढ़ाया जाता है। और जैसे जैसे वहाँ पर हियरिंग डिफेक्ट होता है, वो डायग्नोसिस होता हुआ चला जाता है। जिन लोगों को वहाँ पर हमने कहा था पार्शियली या कंप्लीट, ठीक है, पार्शियली होगा तो उसको धीरे धीरे एक फ्रीक्वेंसी पर आकर सुनाई देने लग जाएगा कि हाँ भाई इतनी फ्रीक्वेंसी की मशीन इसको लगेगी। हम कहते हैं ना ये कान की मशीन लगा लीजिए आप, ठीक है, तो आपको इतनी इतनी फ्रीक्वेंसी की मशीन लगेगी, इतनी इतनी की आएगी, ठीक है, बोलता है मॉडर्न साइंस, ठीक है। एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पर यदि पेशेंट ज़ीरो लेवल के ऊपर थर्टी डीबी की लाउडनेस के साथ साउंड को हियर करता है तो उस पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे वो पर्सन को 30 डीबी का हियरिंग लॉस हो चुका है, यानी कान से 30 परसेंट का लॉस हो चुका है दोस्तों। और ऐसा माना जाता है ऑडियोमीटर के द्वारा टेस्ट के दौरान सब्जेक्ट्स की एबिलिटी साउंड को हियर करने की eight to ten different frequency के ऑब्जर्व करने के लेवल पर प्रत्येक फ्रीक्वेंसी के लिए हियरिंग लॉस को डिटर्मिनेशन करने में मदद करती है। यानी आप 10 पे गए, 20 पे गए, 30 पे गए, 40 पे गए, 50 पे गए, 60 पे गए, तो वहाँ पर आप उस डीबी के लेवल पर बताते हो कि इसको 30 डीबी का लॉस हुआ, 50 का लॉस हुआ, 60 का लॉस हुआ। और इन वैल्यूज के यूजिंग के द्वारा, इन वैल्यूज के यूजिंग के द्वारा दोस्तों वहाँ पर ऑडियोग्राम को प्लॉटेड करते हैं। डेफिनेटली उस ऑडियोग्राम को आप वहाँ पर प्लॉटेड करते हो। और इसी कारण से <coughs> ऑडियोमीटर एक इलेक्ट्रॉनिक वाइब्रोमीटर होता है दोस्तों, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉनिक वाइब्रेटर होता है जो मैस्टाइड प्रोसेस से कोक्लिया में होने वाली जो बोन कंडक्शन के टेस्ट के लिए सबसे ज्यादा यूज किया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से जितना भी मुझे आता था मैंने आपको दोस्तों ईयर से संबंधित सारी चीज आपको डिमॉन्स्ट्रेट कर दी है, सारी चीज मैंने आपको बता दी, ठीक है। कल हम लोग बात करेंगे, दो दिन का लेक्चर बचा है दोस्तों, सेंसेशन ऑफ टेस्ट और स्पेशल जो मैंने अभी आगे सीखा है स्मेल का, वो मैं बताऊँगा आपको कल और परसों दो दिन में, ठीक है। तो आज हम यही रखते हैं, अगर किसी की क्वेश्चनिंग है तो आप पूछ सकते हो।
Sir thank you sir.
Thank you sir, thank you very much.
Ji Harish Kurai sir.
Sir तो थोड़ा तो थोड़ा पेशेंट्स में ये बेरा टेस्ट बोल के करते हैं सर, वो काय के लिए करते हैं सर?
किस चीज के लिए सर?
ये डेफनेस के लिए, डेफनेस के लिए, डेफनेस के लिए बेरा टेस्ट बोल के करते हैं सर वो।
हाँ। अब ये ऑडियोमेट्री के लेवल पर ही होता है सर। आजकल नया नया बहुत सारा टेस्ट आ चुका है, लेकिन ये मेन है, ठीक है।
ओके।
आप जितनी टेस्ट है ना, ये सिर्फ पैसे कमाने का साइंस है सर, ठीक है, और कोई काम नहीं है, ठीक है।
सर। सर।
नाइस क्लास सर।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात तो यही है सर, यही है सबसे बड़ी बात तो यही है सर।
जी अजय सर, मेन तो ये है। जी
सर एक चीज बताइए, क्या नेजल पॉलिप है?
जी
सर जो नेजल पॉलिप है
हाँ,
वो ब्रेन में भी पहुँच जाता है क्या?
ना ना sir, nasal polyp nasal pharyngeal part में रहता है, वहाँ ब्रेन में थोड़ी जाता है।
सर उस एक अपोलो का जो मेरा पेशेंट था, मैं बता रहा था, तो
सर, जो आपने अभी प्रोटो
जी।
उसको जो है अपोलो वालों ने ये कह दिया कि आपके ब्रेन में नेजल पॉलिप पहुँच गया और आपको जो है ये समझो कि यदि सर्जरी नहीं कराई तो आपका ब्रेन और आपकी आईज जो है दोनों बेकार हो जाएँगी।
सब फालतू बात है sir. S two cell, S two C one W का डी फोर में और C five F one G का डी फोर में दो दो बार स्प्रे करा दो या स्मेल करा दो, ठीक हो जाएगा वो। फालतू बात कर रहा है सर, डराने वाली बात है मुकेश सर, ऐसा कुछ
हाँ, बिना डराए पैसा नहीं निकलता है।
नहीं सर वो सही है मेरा पेशेंट, वो हंड्रेड परसेंट क्योर हो चुका, उसने फीडबैक भी दिया आपको बहुत जबरदस्त।
सिनियोसाइटिस में सफर कर रहा होगा इन्फेक्टेड
और माइग्रेन एक साथ हो तो?
अभी आपको मैं बताऊँ, एक पेशेंट को बोला गया कि आपके दिमाग में कीड़ा घुस गया है, अगर आपने सर्जरी नहीं कराई ना, वो कीड़ा आपके दिमाग को खा जाएगा, आप मर जाओगे, ठीक है। मेरे पास आया, हमारे यहाँ का एक हरिजन बच्चा है, वो लेकर आया, वो पढ़ा लिखा है, बोले साहब ऐसा ऐसा आप बोलना मत। मैंने कहा मैं इसका कीड़ा निकाल दूँगा दो दिन में, ठीक है। मैं दो दिन में निकाल, मैंने उसको आरी स्मेल करने को दे दिया, ठीक है, डी फोर में आरी दे दिया स्मेल करने को। आप बात मानोगे, दो दिन तक छींकता रहा हो, ठीक है, इतना म्यूकस निकला, इतना म्यूकस निकला, वो जिस उसको जो यहाँ भारीपन लगा करता था, मुझे लग गया था इसको सर्दी रहती है, बिल्कुल सर्दी, कोल्ड कोराइजा का पेशेंट था, कम से कम बारह साल से सर्दी नहीं जा रही थी, ठीक है। मैंने आरी उसको स्मेल करने को दे दिया, इतनी छींकें आई दो दिन तक उसको, जितना गाढ़ा गाढ़ा हरा हरा पीला पीला जितना निकलना था सब निकल गया। उसके बाद में आया तो बोले अरे सर मुझे इतना हल्का लग रहा, मेरे को लगता मेरा कीड़ा निकल गया, ठीक है। उसके बाद से आज तक कभी बीमार नहीं पड़ा। अब इससे बड़ी चीज मैं आपको क्या बताऊँ।
सर एक लेक्चर जो है।
एक्चुअल में क्या है सर, सर्दी सर्दी के कंडीशन में क्या एलोपैथिक डॉक्टर क्या एंटी कोल्ड वगैरह देते रहते, एंटीबायोटिक देते रहते, तो वो वहीं सूखता रहता है।
जी जी बिल्कुल।
सर एक लेक्चर हाई पोटेंसी पे रखना था।
जी।
एक लेक्चर हाई पोटेंसी पे चाहिए था सर।
मतलब तुम छोड़ोगे नहीं मुझे है ना?
<laughs> रिक्वेस्ट है सर एक हाई पोटेंसी पे एक लेक्चर हो जाए।
चलिए मैं आपको एक एडवांस जो मैं पढ़ाने वाला हूँ ना एडवांस टेक्नोलॉजी पे जो मैंने फार्माकोपिया के लेवल पर मैं बना रहा हूँ 27 और 28 दो दिन मैं आपके लिए एक्स्ट्रा देता हूँ ठीक है? 27 और 28 को मैं हाई पोटेंसी का जो मैंने रिज़ल्ट लिया है फाइव थाउज़ेंड टेन थाउज़ेंड के वो बताऊँगा। और आपको पूरी बॉडी की फिलोसॉफी बताऊँगा कि इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में बॉडी का जेनेटिक्स क्या होता है। आप जेनेटिक्स से कैसे उसको जुड़ते हो ठीक है? वो मैं आपको बताऊँगा ठीक है?
Thank you sir thank you
sir आपका
और sir D one D two और डी थ्री के लेवल पे भी बता रहे थे सर आप।
ठीक है संजय सर सब एक साथ ले लो आप तो मुझसे है ना।
<laughs> मनीष सर हेलो।
साथ हो तो क्या करते हैं
मनीष सर एक बार जो स्लीप स्टडी पे भी कुछ कराइए।
किस चीज़ में सर?
जैसे खर्राटे वगैरह आते हैं ना इसके लिए स्लीप स्टडी में स्नोरिंग जो होती है तो उसको साउंड स्लीप कितने ही आई?
सर, मैं ये सर मैंने सीएनएस में स्लीप की फिजियोलॉजी में सब बताया। आप S five C thirteen B चला दो वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जो यूला का वाइब्रेशन होता है ना उसी के कारण उसको खर्राटे आते हैं ठीक है? अब यूला के वाइब्रेशन को ठीक करना है तो S five C thirteen B को चला दो आप। थर्ड डायल्यूशन से टेन तक चले जाओ बिल्कुल करेक्ट कर दोगे आप
सर इसकी क्लास भी तो हुई है।
ठीक है सर ठीक है।
पूरा क्लास लिया है शायद रविंदर सर थे नहीं उसमें।
हाँ सर क्लास हुई है
ठीक है।
सर एक Sjoegren syndrome sir Sjoegren syndrome.
Thank you sir
एक पेशेंट हैं सर।
जी।
अ, उनको अस्थमा है बच्ची को दस साल की है।
हम्म।
अ, वो अभी उनका सर इतना ऑक्सीजन लेवल मतलब कम हो गया नाइन्टी ब्लू हो जा रहे हैं सर उनके लिप्स वगैरह। उनको कुछ सजेस्ट करेंगे आप सर?
आप मैडम उनको पी वन बी को दे दीजिए आप ठीक है? लड़की कितनी बड़ी है? एज कितनी है उसकी?
टेन इयर्स हैं सर।
टेन ईयर आप एक काम करो S one L one A three F one W को डी फाइव बनाओ ठीक है? और उसमें दो दो बूंद पी वन और बी की डाल दो आप ठीक है? दूसरा
जनरल टॉनिक दिलवा दो ना सर।
हाँ जनरल टॉनिक दे दो वही चीज़ बताया उनको मैंने। और दूसरा प्रोटोकॉल बनाओ आप S ten P three C thirteen Y और जी इसको आप थर्ड डायल्यूशन से टेन तक ले जाओ बहुत जल्दी रिकवर हो जाएगा। और साथ में उसको स्मेल कराओ आप C five P one F one W की डी फोर में। आर एस बेस होना चाहिए C five P one F one W आप स्मेल कराओ दो दिन में उसको फ़ायदा हो जाएगा।
सर खराटे का भी एक प्रोटोकॉल है सर।
बिल्कुल है ना गौरव सर।
सर वो बता रहा हूँ सर वैसे याद आ गया था। सी थर्टीन पी वन और बी सर मैंने वन थाउज़ेंड में दिया सर।
वन थाउज़ेंड में देख लो।
हाँ सर, सर तीन डोज में ठीक हो खराटे हुए नहीं उसको तीन डोज बाद ही।
देख लो रविंदर सर ये है जादू हमारे गौरव सर का।
सर तीन डोज के बाद अब तक तो ही नहीं है सर जिसको भी दिया अब तक मैंने आज तक।
वेरी गुड सर बहुत बढ़िया हमको भी सिखा दिया आपने। बहुत बढ़िया
सर thank you आपको सिखा सर मुझे कुछ नहीं आता।
<laughs> ठीक है सर बहुत बहुत बढ़िया। संजय सर देख लो।
जी।
यस सर सुन रहा हूँ सर।
हाँ हेलो सर। जी।
हाँ हाई पोटेंसी जिस पे काम करके सर एकदम रामबाण की तरह काम करती है किसी किसी तो।
सर अभी अभी एक छोटा सा उदाहरण बताता हूँ। हमारे यहाँ एक बीएचएमएस डॉक्टर आए हुए हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल में पदस्थ है। बहुत सिंगल सिंगल मेडिसिन की बात करते हैं। मैंने उनको किसी ने उनको सलाह दी कि आप यहाँ होम्योपैथ मेडिसिन कहीं मिलेगी नहीं आपको, आप पाटीदार जी के पास जाओ, उनके पास सब है। मेरे पास सारी होम्योपैथ मेडिसिन है। वो मेरे पास आए और उन्होंने मुझसे पाँच सात मेडिसिन मांगी, मैंने बना के दे दी। तीन चार दिन तक देते रहे, रिज़ल्ट नहीं आया। फिर के यार तुम क्या देते हो इसमें? तो मैंने कहा, सर, आपको कितने साल हो गए प्रैक्टिस करते हुए? बोले, मुझे दो साल हुए B H M S M D complete किए और मुझे तो यार कुछ समझ में आता नहीं, होम्योपैथ कभी काम करती, कभी नहीं करती। मैंने कहा, कुछ नहीं, आप मुझे एक सिम्टम बताओ क्या हो रहा है? तो उन्होंने मुझे बताया कि फलाना फलाना हो रहा है और इसको जो है हमेशा आँखों के वजह से सिर दर्द होता है। तो होम्योपैथिक में एक मेडिसिन हमारे पंकज सर आज है नहीं शायद यहाँ, ऋषिपाल सर है क्या? एक फाइसोस्टिग्मा करके मेडिसिन आती है, ठीक है? फाइसोस्टिग्मा मेडिसिन थर्टी पोटेंसी में, ऋषिपाल सर याद है आपको? है ना? फाइटोस्टिग्मा जो मेडिसिन है थर्टी पोटेंसी में बहुत अच्छा काम करती है। वो उसी पे लेवल पर बार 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 रिपीट। मैंने कहा कुछ मत करो सर, आप केवल S twelve C one W का ये मैं दे रहा हूँ आपको डी फोर में आर एस में, ये क्या है? मैंने कहा ये होम्योपैथ मेडिसिन है। उसके बाद से कभी उन्होंने होम्योपैथ की बात नहीं करी। वो यही कहते हैं यार मुझे तू सिखा दे यार इलेक्ट्रोहोम्योपैथी, यार मजा आ गया। बोले <laughs> दो घंटे के अंदर वो पेशेंट बोल के गया सर और दे दो चालीस पचास एम एल मेरे को इकट्ठी दे दो आप, तो मैं कहाँ आऊंगा इतना दूर। ठीक है, अब आप सोच लीजिए ये बेसिस है हमारे इलेक्ट्रोहोम्योपैथ के। हमें करते आ रहे हमें
बिल्कुल सर, कंबाइंड मेडिसिन जो वर्क करेगी वो सिंगल मेडिसिन से रिजल्ट नहीं आ पाएगा,
बिल्कुल नहीं आ पाएगा। और जो हम कर रहे हैं, शायद विनोद सर इलेक्ट्रोहोम्योपैथ जगत में शायद हमारा ग्रुप ही पहला है जो स्मेल थेरेपी पे काम कर रहा है, अगर मैं गलत नहीं हूं तो।
हाँ। जी जी सर, बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, बिल्कुल सर,
ठीक है ना
बिल्कुल।
सर थोड़ा जोगर सिंड्रोम के बारे में बताना था सर, आइस का।
<laughs> सर आप आप जो है ना मुझे बिल्कुल ठीक है, आपको सीएनएस की क्लास चल रही है ना अभी, उसमें लूंगा जोगर सिंड्रोम, ठीक है।
हाँ सर। अच्छा सर, अच्छा thank you.
अ, सर सर आज एक अ, मैंने केस अ, मतलब आया मेरे पास, आने वाले हैं वो, उनकी बेटी सर सेवन नाइन इयर्स के हैं अभी।
उनका जो नेक ठहर जाता है ना सर थ्री मंथ्स फोर मंथ्स में जो बच्चों को उनका आठ नौ महीने बाद में वो थोड़ा स्टिफ मतलब ठहरा है सर। अभी नौ साल की हैं वो ठीक से बात नहीं कर पाती हैं वो स्पेशल स्कूल को जाती हैं। उनका स्पेशल लाइक स्पीच थेरेपी वो थेरेपी ये थेरेपी बोल के कर रहे हैं सर। क्या ये केस हम ले सकते हैं sir?
हम्म।
She is nine years now.
बिल्कुल ले बिल्कुल ले सकते हो। हमारे ग्रुप में दो डॉक्टर है बैंगलोर के। मलिका मैम को याद होगा, हमारी बड़ी बहन है मलिका मैम। उन्होंने दो डॉक्टर हमें दिए थे। एक डॉक्टर है डॉक्टर गणेश चेन्नई सर और एक डॉक्टर डॉक्टर राजशेखर राजेश्वर जी। वो खुद बीडीएस डॉक्टर है। उन दोनों के बच्चे इसी तरह से थे और हमने गाइड किया था बेंगलोर सेमिनार को वन एंड हाफ़ ईयर हुए उनके दोनों बच्चे आज इतने जेन्यून हो गए हैं, इतने बढ़िया पढ़ने में हो गए हैं, उनमें बहुत सारे चेंजेस 75 परसेंट तक रिकवरी उनको आई है। 75 परसेंट तक चेंजेस आया उनमें।
Great sir.
जी ले
सर वो कसराबाद आ रहे हैं दोनों दोनों ही कसराबाद आ रहे हैं सर।
डॉक्टर साहब मैंने एक केस ठीक किया जी पाँच साल की बेटी को।
जी सुमेश सर।
दोनों ही कसराबाद आ रहे हैं सर सेमिनार पे।
बिल्कुल। अरे सर मेरे घर विज़िट करके गए मैंने बताया था ना आपको
जी जी बिल्कुल बिल्कुल सर बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
<laughs> अच्छा
ये जो केस मैडम बता रही है डॉक्टर साहब इस, ये ऐसा केस मैंने ठीक किया है।
जी बहुत बढ़िया सचिकांत सर।
हाँ, आप आ, आपका जो प्रोटोकॉल था वही दिया जो आपने पढ़ाया है।
जी। जी जी।
हाँ बहुत
वो ऑटिज्म
बहुत बहुत
बढ़िया है उसका रिज़ल्ट।
केस है ना सर? सर वो ऑटिज्म केस है ना सर?
जी बहुत बहुत बधाई।
एच
जी।
सर वो ऑटिज्म केस है ना सर वो?
हाँ ऑटिज्म टाइप का स्पेशल केसेस होते हैं सर उसमें फाइव टू सिक्स वेराइटीज होती है अलग अलग और उन वेराइटीज के लेवल पर वो डेवलप होता है।
सर हाँ।
Complication of the particular chambers of the meninges as well as broadband areas जो इनके बीच में कोऑर्डिनेशन होता है वो फेल हो जाता है।
नहीं
Because of lack of oxygen during delivery ठीक है? डिलीवरी के दौरान जब ऑक्सीजन लेवल रिड्यूस होता है ना तो अलग अलग एरिया में जितना न्यूट्रिशन पहुँचना चाहिए नहीं पहुँच पाता। और जब न्यूट्रिशन नहीं पहुँचता हाइपोक्सिया हो गया इस्चीमिया हो गया, वहाँ का डेड हो जाता। वो पर्टिकुलर पार्ट फिर किसी काम का नहीं होता। अगर वहाँ पर ब्लड सर्कुलेशन बाद में होता भी है तो फाइब्रोसिस हो जाता है, ठीक है? और इसी कारण आप देखो बच्चा जीबान लटकाए हुए रहता है, जैसे कुत्ते की लार टपकती है, ऐसे बच्चों की लार टपकती रहती है, बच्चा मेंटली रिटार्डेड हो जाता है। बहुत सारी चीज़ों में देखो, बच्चा एकदम नॉर्मल होता है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इतना शैतान होता है, आप उसको बोलो यहाँ बैठ, वो बैठेगा नहीं, दस चीज़ को हाथ लगाएगा, ठीक है। एक बच्चा ऐसा होता है, बस वो हंस रहा है तो हंसता चला जाएगा, ठीक है। एक बच्चा ऐसा होता है, उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा, लेकिन बस वो हंस रहा है, अपन कोई भी इशारा नहीं कर रहे, कुछ भी नहीं, बस वो देख देख के हंस रहा।
हाँ।
तो ये बहुत सारी कंडीशंस होती है। वहाँ पर कौन सा पार्ट उसका जो कोऑर्डिनेशन है वो फेल हो गया उस पर डिपेंड करता है।
अलग अलग है।
इसलिए इसको अलग अलग जो मेंटल डॉक्टर्स होते हैं इसको अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड कर, मैंने जितना पढ़ा है पाँच टाइप के अलग अलग डिफिकल्टीज होती है, उन पाँच टाइप की डिफिकल्टीज में उनको ट्रीट किया जाता है और उसका ट्रीटमेंट भी डिफरेंट बिल्कुल एकदम अलग हटके होता है।
तो सर मेडिसिन से जनरेशन हो जाता है उनका दोबारा से?
सर मैक्सिमम ये मान के चलो मेरे पास अभी तक केवल चार से पाँच केस आए हैं और मैं लगभग सिक्सटी परसेंट तक पहुँच पाया हूँ। हंड्रेड परसेंट तो विनोद सर क्या होता है आपको पता है। अब ऐसा बच्चा जो बचपन में प्रॉब्लम हुई थी आज 21 साल का हो गया।
बिल्कुल।
अब उसको अपन कह रहे हैं पेरेंट्स को कि भाई आप हमें कुछ समय दो दो साल चार साल पाँच साल छह साल भी लग सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
ठीक है लेकिन वो समय नहीं देते। मेरे पास जितने केस आए ये डॉक्टर ये दो डॉक्टर मेरे को पहले ऐसे मिले हैं जो बेचारे अपने लेवल पर हर हर हथकंडे अपना चुके हैं, ठीक है?
है टाइम नहीं देते।
और सेटिस्फेक्शन इलेक्ट्रोहोम्योपैथ से हुआ है और ईमानदारी से डेढ़ साल हो गया है, डेढ़ साल, और ईमानदारी से हर महीने प्रोटोकॉल्स देते आ रहे हैं, ठीक है? हमारे ग्रुप में एक और डॉक्टर है, डॉक्टर सुरेंद्र बसरा जी, पंजाब में, उनके बच्चे के लेवल पर भी यही प्रॉब्लम है, उसको बहुत गुस्सा आता है बच्चे को, लेकिन अभी वो यहाँ कसरावद भी विज़िट करके गए, मैंने उनको सिखाया भी, समझाया भी, और आज वो बहुत अच्छे तरीके से वहाँ पर ट्रीटमेंट का लेवल मेंटेन कर रहे हैं।
बिल्कुल।
मैंने उनको कई बार कहा कि आप खुद करो, और वो खुद कर रहे हैं। मैं उनको हर महीने गाइड करता हूँ, ठीक है? मैं आपको डालूँगा, आप देखिएगा ग्रुप में।
बिल्कुल।
भाई क्या होता है ना, मैं किसी की प्राइवेसी शेयर करना नहीं चाहता हूँ।
जी सर। सर माइलिन शीथ में अगर डैमेज हो गई है तो फिर हम कैसे कवर कर पाएँगे ऐसे बच्चों को?
किस चीज़ को विनोद सर?
माइलिन शीथ जैसे डैमेज हो गई है
नर्व नर्व डैमेज नर्व जनरेशन का हो सकता ट्रीटमेंट इसमें तो सर नर्व डिजनरेशन वाला।
हाँ नर्व जनरेशन देखिए क्या होता है ना, अभी तक तो हमको इलेक्ट्रोहोम्योपैथ साइंस का कुछ पता ही नहीं है। जब हम पैरालिसिस वाले को, आप आर के सिंह सर का प्रोटोकॉल्स देख लीजिएगा। आर के सिंह सर हमारे ग्रुप में सबसे बड़ा स्पेशलिस्ट हैं दोस्तों, जो स्पेशल पैरालिसिस पे काम कर रहे हैं, ठीक है। आप देखो उनके रिज़ल्ट कितने फास्ट आ रहे हैं। कर तो ये चीज़ रहे ना, कोई दूसरी चीज़ थोड़ी दे रहे वो। ईएच के बिहाफ पर, एक्यूप्रेशर के बिहाफ पर अगर आप सपोर्ट लेते हो तो ईएच से बेस्ट कुछ भी नहीं है। अब अगर हमारे पास कभी केसेस आएँगे, हम लोग प्रैक्टिकल करेंगे जब तो प्रूव कर पाएँगे कि नहीं हम इस प्रकार के केस ठीक कर सकते हैं। पहले आए जी
सर हम हम इतनी जल्दी नहीं कवर कर पाते हैं सर जितनी जल्दी वो कवर कर।
जैसे आपसे करना चाहते हैं।
जी।
डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्ते सर।
मैं हाँ मैं मानव योग से रामनिवास बेंगलोर से।
जी सर.
कैसे हो डॉक्टर साहब? बहुत अच्छा लग रहा है आपको सुन करके। मैंने भी ज्वाइन किया है आपका ये सोलह महीने का course.
Most welcome sir, most welcome.
Thank you sir thank you.
Ji
तो आपकी ख्याति को मैंने सुना है और बहुत अच्छा लग रहा है हम आपके साथ हैं, ऐसी बात है। दूसरी बात विशेष ये है सर, वैसे मैं राजस्थान से और बेंगलोर में अपना काफी दिनों से मैं नेचुरोपैथी से प्रैक्टिशनर हूँ और इसके साथ में इलेक्ट्रोपैथी से भी थोड़ा थोड़ा मैंने कुछ दिनों से शुरू किया, लेकिन अब विशेष तौर से करने के मोड में आपके साथ में जुड़ करके और अच्छा सीख करके और अच्छा करना चाहते हैं।
ji ji. सर सोलह महीने लगेंगे, सोलह महीने के अंदर आप परफेक्ट हो जाएँगे, कोई दिक्कत नहीं।
कोई दिक्कत
जो कि हम लोग बेसिक साइंस से शुरू करते हैं ना, प्लांट से, हम जड़ से पैदा हो रहे हैं।
जी डॉक्टर साहब।
हम हमने अभी भी, अभी जितने लोग पढ़े हुए हैं ना, अब ये जो क्लास शुरू होगी बहुत एडवांस है। इन लोगों ने पढ़ी, उसमें 25 परसेंट का एडवांस आ चुका है, क्योंकि हम ये जो क्लास है चौबीस महीने हो गए, ये चौबीसवां महीना चल रहा है, लेकिन हमने छोड़ा नहीं, पूरा कोर्स कंप्लीट किया।
ओ
ये कोर्स जो चौबीस महीने में मैंने सीखा है, वो अब एडवांस में यहाँ पर शामिल होगा, और एडवांस में शामिल होगा तो जो इनको नहीं मिला वो भी आपको मिल जाएगा। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ मिलेगी, ठीक है।
बहुत अच्छी
अभी इनको इसका पूरा डेमो आपको मिलेगा छब्बीस सत्ताईस तारीख को, ठीक है। जब मैं डेमो क्लास दूँगा आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि मैंने जेनेटिक्स पे और कैंसर पे कितनी स्टडी की है। ये मैं कसरावद में पूरा देने वाला हूँ, जेनेटिक्स और कैंसर के लेवल पर। General consideration of body development according to electrohomeopathy is very important chapter to create a new history of electrohomeopathy. बिल्कुल एकदम नई हिस्ट्री बन के निकल के आ रही है। मैं जो अभी स्टडी कर रहा हूं, मैं इसीलिए कह रहा हूं आप लोगों के बिहाफ पर या आप लोगों के सपोर्ट पे भी मैं फार्माकोपिया बनाने की कोशिश कर रहा हूं, कोशिश कर रहा हूं। अगर आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं मुझे तो आप मान के चलिएगा एक साल आप मुझे दे दीजिएगा, एक साल में हम लोग फार्माकोपिया के बहुत क्लोज पहुंच जाएंगे, बहुत क्लोज।
बहुत
सर अभी ये जो सिक्सटीन मंथ का प्रोग्राम जो आने वाला है उसमें फिर से आप मतलब नए से जाएंगे ना, एवरीथिंग लाइक विद द बेसिक्स?
तो ऐसे डॉक्टर साहब एक सेकेंड।
बिल्कुल न्यू रहेगा मैम, बिल्कुल नई तरीके से स्टडी है। पहले चार महीने का जो कोर्स है उसमें पूरा इलेक्ट्रोहोम्योपैथ का एबीसीडी सिखाया जाता है। 115 plants plus remedies combined plus 60, मतलब आपके 38 single remedy plus combined remedy. ये पूरा चार महीने का कोर्स है। इस चार महीने में पूरा इसी पे बात होगा। पूरा एबीसीडी इलेक्ट्रोहोम्योपैथ के बारे में आप कितना जानते हो, आपको कितना सीखने को मिलेगा, ये आप खुद देख लीजिएगा, ठीक है। पहली बात। दूसरी बात, यहाँ पर जब स्टडी का डीपनेस आएगा तो आपको डीप समझ में आएगा कि आप कंपैरिजन कैसे करते हो, ठीक है। आप हर मेडिसिन का कंपैरिजन यहाँ पर देखोगे, ठीक है। और कंपैरिजन जब देखने को मिलता है ना तो बहुत डीप में स्टडी होती है, ठीक है। आप लोग घबराइए मत दोस्तों, आप जो लोग अभी ये करके गए हैं, जैसे मेरा फर्स्ट सेम कंप्लीट होगा चार महीने का, आप सभी को उस फर्स्ट सेम में मैं फ्री में, जैसे अभी पार्ट थ्री में मैंने टोकन देकर सबको जोड़ा है ना, आपको सबको जोड़ दूंगा मैं, क्योंकि हम लोग अभी तक जितने ऑडियोज थे वो टेलीग्राम पे मैं उसको स्टोर ही नहीं कर पाया, ठीक है। मैंने कभी स्टोर करा नहीं, मुझे कोई ऐसा था नहीं कि ऐप बनाऊंगा, और अभी मुझे जरूरत लगी कि नहीं यार सारी चीज एक जगह हमको देना चाहिए, तो कोई दिक्कत नहीं है, हमारा ये ग्रुप चालू रहेगा। नेक्स्ट जब चार महीने कंप्लीट होगा आप लोगों को उसमें ग्रुप में जोड़ दूंगा मैं, ठीक है।
सर अ, सर जो कैंप था उसके बाद से सर इतने कॉल्स आ रहे हैं कि आप हमारे यहाँ कैंप कर लीजिए, हमारे यहाँ कैंप कर लीजिए।
डॉक्टर साहब
और आप बताइए आपको जो भी चाहिए हम लोग अरेंज करेंगे, बस आप आकर पेशेंट्स देखिए। और सर तीन पेशेंट्स का आज कॉल आया कि उनको कैंप में जो रेमेडीज दी थी उससे तुरंत आराम मिला और वो दोबारा आना चाहते हैं।
वेरी गुड मैम, देखियो बहुत बड़ी सफलता है दिव्या मैम। आप सभी का अप्रिसिएशन कीजिए, छोड़ दीजिए दो दिन, आप हर सैटरडे संडे कैंप कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। दीपक सर है, आप जितने डॉक्टर्स है, हैट्स ऑफ आपको, आप करिए कैंप, देखिए इससे फीडबैक आएगा, ठीक है। और फीडबैक ऐसा आएगा दिव्या मैम कि आप बिलीव नहीं करेंगे, आपको फुर्सत नहीं मिलेगी। आपको मैंने कहा था 500 पेशेंट, याद है आपको? ठीक है, उस दिन मैंने आपको कहा था आपको मैक्सिमम एक कैंप के बाद में 500 पेशेंट की तैयारी करना है, गलत नहीं हूं मैं।
सर आज सुबह से मेडिसिन बना रहे हैं और दोनों हाथ अब मेरे सुन हो गए हैं मेडिसिन बना बनाकर।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन सर मैंने सारा आरएस लिया और जो भी पैसे लगेगा लगेगा, मुझे बिल्कुल वो नहीं है, मुझे रिजल्ट चाहिए कि आरएस ही देंगे।
जी,
और
कोई दिक्कत नहीं।
Sir what was this camp about, क्या था?
इलेक्ट्रोहोम्योपैथी का कैंप होता है मैम, जिसमें हमारी मेडिसिन का प्रोटोकॉल को प्रूफ किया जाता है और तरह तरह के केसेस जब हमारे पास आते हैं वहीं पर ताजा उन्हीं के अकॉर्डिंग हम बिना पैटर्न के उन्हीं के अकॉर्डिंग हमारी मेडिसिन को प्रूव करते हैं, उनके सिम्टम। और वही चीज मैम बोल रही है कि मुझे रिजल्ट आया, तीन पेशेंट, अभी तो तीन है, ये शुरुआत है। हंड्रेड प्लस पेशेंट का कैंप था, हंड्रेड लोगों को इन्होंने ऑब्जर्व किया था, ये तो स्टार्टिंग है। अभी आप देखते जाओ दिव्या मैडम, फुर्सत नहीं मिलना है आपको। मैंने आपको चैलेंज करा था कि एक साल के बाद आफ्टर सिक्सटीन मंथ, मेरी बात याद रखना, ठीक है ना, सिक्सटीन मंथ फुर्सत नहीं मिलना है आपको, चैलेंज है।
डॉक्टर साहब पर्सनल कंसल्टेंसी चाहते हैं आपको, आपसे किसी भी वे में है तो कैसे कर सकते हैं? जैसे कोई भी टाइम मिल सकता है हमें अपॉइंटमेंट, जैसे पर्सनल कंसल्टेंसी किसी के बारे में, जैसे
सर मैं किसी इलेक्ट्रोहोम्योपैथ डॉक्टर से कोई कंसल्टेंसी की फीस नहीं लेता हूँ, लेकिन मेरे पास टाइम नहीं है। आपको कंसल्टेंसी चाहिए, आप व्हाट्सएप पे पर्सनली मुझे ऑडियो वीडियो मैसेज जो बना के भेजना चाहते हैं आप भेज दीजिए, मुझे जैसे ही फुर्सत मिलती है मैं प्रोटोकॉल का देखकर आपको जवाब दे देता हूँ, ठीक है। क्योंकि मेरा morning seven to nine class है, afternoon one to three class है, नाइट में सेवन टू नाइन क्लास है, फिर स्टडी करना है, घर देखना है, मेरे पेशेंट देखना है, मैं कॉल अटेंड नहीं कर पाता हूँ। कई बार किसी भी डॉक्टर के कॉल अटेंड नहीं, इमरजेंसी होती है तो मैं फिर रिटर्न कॉल करता हूँ, ठीक है।
नहीं, वो बात आपकी ठीक है डॉक्टर साहब, लेकिन क्या है कि कई कैंसर के पेशेंट है, कई और भी
तो थोड़ा सा मेरी परेशानी जी ठीक है मानव सर, अभी बहुत जल्दी
इस टाइप के थोड़ा
आप आपको ग्रुप में सारी चीज गाइड की जाएगी सर, वेट एंड वॉच, आपको सारी चीज वहां पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है।
Sir
और अभी हो सका तो बहुत जल्दी
हम आपको
sir
आप
मैसेज कर दे तो हमें रिप्लाई मिल जाएगी तो
sir sir
जी
क्या?
sir sir एक एक न्यूरो फिजिशियन बेटा को मैं ट्रीटमेंट
जी गंगाधर सर बोलिए।
नहीं नहीं वेट है वो वो अच्छी बात है।
दिया था ना सर, उनको दो महीने में बहुत आराम था सर।
हमने इंतज़ार हो गए अभी जल्दी नहीं जल्दी नहीं लेकिन थोड़ी सी।
दो महीने के बाद मैं ये काम करा सर ये आरटीए कुछ दिया था उनको।
जी।
वो देने के बाद फिर पंद्रह दिन के बाद तो उनको अचानक फिर ज़्यादा हो गए सर ये समझ में नहीं आ रहा है सर।
ज़्यादा हो रहा न्यूट्रिशन दो सर न्यूट्रिशन नहीं दिया आपने न्यूट्रिशन दे दो उसके साथ।
न्यूट्रिशन दे रहे सर ए टू डी सिक्स दे रहे सर मैं।
सर न्यूट्रिशन मतलब समझे नहीं मल्टीविटामिन वन मल्टीविटामिन टू दे दो उसको।
ओ ओके सर ओके।
ठीक है?
उसके साथ दे रहे सर?
नमस्ते सर।
हाँ उसके साथ बिल्कुल दे दो और पंद्रह दिन में देखो रिज़ल्ट।
ठीक है sir thank you
sir एक पेशेंट है सर एक पेशेंट को सर
सर ये मल्टीविटामिन टू क्या सिंथेटिस आर ई डब्ल्यू है?
हाँ।
हाँ हेलो सर।
जी।
जी सर एक न्यूरो सर्जन से एक पेशेंट दिखवाए थे सर। उनको ट्यूमर का प्रॉब्लम था तो एलोपैथ से ट्रीटमेंट लेने के बाद उनको तो रिलीफ हो गया लेकिन कुछ दिन बाद सर पुनः उनको सर में खुजली होने लगा सर बहुत ज्यादा।
हम्म। हम्म।
और खुजाते खुजाते पेशेंट पूरा परेशान है सर और एलोपैथ से उनको रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो हमारे पास आए वो।
हम्म।
हम्म तो सर उनको कुछ वो लगाने के लिए दिए थे जो आप सर दर्द वगैरह में बताते हैं वो सर दर्द भी था उनका थोड़ा सा।
हम्म।
तो सर वो रिलीफ वो सर नहीं आ रहा है क्या जाए क्या क्या
सर आप कहना डायग्नोसिस आपका कंफर्म नहीं है ठीक है? मैंने दोपहर में भी आपको कहा था आप डायग्नोसिस पर ध्यान दीजिए आप पूरी रिपोर्ट डालिए ग्रुप में मैं आपको रिपोर्ट के अकॉर्डिंग डायग्नोसिस करना बताता हूँ कैसे डायग्नोसिस होता है ठीक है? और उसी के अकॉर्डिंग आपको पूरा ट्रीटमेंट बताता हूँ ठीक है?
हाँ वो डॉक्टर सर बोल रहे हैं कि दिमाग में पानी भर गया है सर ऐसा बोल रहे हैं कुछ।
ठीक है आप मुझे डायग्नोसिस बताइए भाई ऐसे कहने से काम नहीं होता आप डायग्नोसिस बताइए मैं आपको बताऊँगा ट्रीटमेंट। ठीक है दोस्तों आज यही रखते हैं।
Okay sir good night sir.
Thank you sir good night sir.
Okay good
thank you sir.
Thank you sir thank you very.
night.